This meeting is being recorded.
हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है हमारे कार्यक्रम में Sri Updeshamrita, जिसमें हम प्रत्येक श्लोक का अध्ययन कर रहे हैं इस पुस्तक का। आज हम अपना ध्यान इस पुस्तक में बताए गए श्लोक संख्या छह पर डालेंगे। अब तक की हमारी ये पंद्रहवीं कक्षा है, इससे पहले चौदह कक्षा हो चुकी हैं, जिनको आप यूट्यूब पर GitaOnlineStudy चैनल पर देख सकते हैं। आज की कक्षा में मुख्य जो विषय रहेगा वो रहेगा शुद्ध भक्तों को भौतिक दृष्टि से ना देखें। अब हम थोड़ा सा बताएँगे कि इसका पिछले श्लोकों के साथ क्या संबंध है, पर उससे पहले थोड़ा मंगलाचरण करेंगे। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानंजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। पुनः आप सभी भक्तों का स्वागत है। आज की कक्षा में विषय रहेगा शुद्ध भक्तों को भौतिक दृष्टि से ना देखें। हम्म, तो शुद्ध भक्त की हम जब बात करते हैं तो हमारे पास एक बहुत अच्छा उदाहरण है श्रील प्रभुपाद जी का, इसलिए आप देखेंगे कि इस स्लाइड पर हमने प्रभुपाद जी का चित्र दिखाया है। और आज की कक्षा में भी हम जब शुद्ध भक्तों के विषय में जब उदाहरण इत्यादि लेंगे तो प्रभुपाद जी के जीवन से आप देखेंगे कि हम कई उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो कक्षा का आरंभ हर बार की तरह पिछली कक्षा के चर्चा से करेंगे। पिछली कक्षा में हमारा पांचवें श्लोक पर विषय था, उसमें दूसरा भाग हमने पांचवें श्लोक पर हमने प्रस्तुत किया था, जिसमें मुख्य रूप से हमने चर्चा की थी कि जो उन्नत भक्त हैं, जो प्रगति किए हुए भक्त हैं, एडवांस्ड डिवोटीज हैं, उनके साथ हम वास्तव में कैसे संग कर सकते हैं। तो ये हमारा विषय रहा था। तो धीरे-धीरे करके एक-एक बिंदु पर प्रकाश डालेंगे।
तो जो एडवांस डिवोटी होते हैं उसका, उनको हम बोलते हैं उत्तम अधिकारी। उत्तम हम्म, जैसे तीन प्रकार के अधिकारी हमने बताए थे, कनिष्ठ, मध्यम और उत्तम। तो उत्तम अधिकारी मतलब बहुत आगे पहुँचे हुए भक्त, सामान्य रूप से नहीं दिखाई देते हैं, मात्रा में, गिनती में कम ही होते हैं, आगे काफी कृष्ण भक्ति में आगे बढ़े हुए होते हैं। तो उनकी पहचान करने के लिए हमने आपको दो बिंदु बताए थे कि उत्तम अधिकारी भक्तों की श्रद्धा तथा शास्त्रीय ज्ञान दोनों बहुत प्रबल होता है, दोनों बहुत सशक्त होते हैं, बड़ा मजबूत, श्रद्धा भी बड़ी मजबूत और शास्त्रों का ज्ञान ना, उनको कैसे लागू करना है, कैसे उनको समझना है, वो बड़ा एकदम गहरा होता है। फिर कनिष्ठ अधिकारी के बारे में हमने चर्चा करी कि कनिष्ठ अधिकारी की अवस्था से कोई व्यक्ति वास्तव में उत्तम अधिकारी की अवस्था तक कैसे पहुँच सकता है। तो उसके लिए हमने आपको बताया कि कनिष्ठ अधिकारी भी उत्तम अधिकारी अपने जीवन में बन सकता है यदि वह निष्ठापूर्वक साधना करे, जो भी भक्ति के नियम इत्यादि उसको बताए गए हैं उसकी साधना बड़ा निष्ठापूर्वक करे और भक्ति की प्रक्रिया में अटूट श्रद्धा रखे। भक्ति की प्रक्रिया में अटूट श्रद्धा मतलब अपने गुरु के वचनों पर विश्वास, गुरु ने जो सेवा दी है उसको बिल्कुल निष्ठा से उसको करना, इस प्रकार जो भी भक्ति की जो प्रक्रिया है, भगवान श्री कृष्ण की शिक्षाओं में पूर्ण रूप से विश्वास, भक्ति शास्त्रों में पूरा विश्वास, तो भक्ति की प्रक्रिया में अटूट श्रद्धा रखे। तो यदि कोई व्यक्ति अपनी साधना अपनी अटूट श्रद्धा भक्ति की प्रक्रिया में रखे तो धीरे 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 वह भी प्रगति कर सकता है और एक स्तर पर जाकर वह भी उत्तम अधिकारी भक्त बन सकता है। <clears throat> कनिष्ठ अधिकारी और उत्तम अधिकारी के मनोभाव में अंतर समझने के लिए हमने आपको ये बताया कि वास्तव में कनिष्ठ अधिकारी की मानसिकता या मनोभाव होता है कि भक्ति जो है वो जीवन का भाग है, और उत्तम अधिकारी सोचता है कि वास्तव में जीवन जो है वो भक्ति का भाग है, जीवन जो है वो भक्ति का भाग है। तो हमने उदाहरण दिया कि भाई जैसे कोई आ, गली मोहल्ले में क्रिकेट खेलने वाला है तो बोलता है कि भाई मैं बैडमिंटन भी खेलता हूँ, टेबल टेनिस भी खेलता हूँ, फुटबॉल भी खेलता हूँ और क्रिकेट भी खेलता हूँ। तो जितने खेल मैं खेलता हूँ उसमें क्रिकेट भी एक खेल में खेलता हूँ। लेकिन जो आगे बढ़ा हुआ जो खिलाड़ी है, जैसे सचिन तेंदुलकर हुए या विराट कोहली हुए, वो कहता है मैं सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट खेलता हूँ, है, वो वास्तव में और किसी अन्य वस्तु पर ध्यान ही नहीं देता है। तो ये उत्तम अधिकारी जो है वो ये सोचता है कि भक्ति जो है वो जीवन का भाग है, तो जो जीवन मैं इस समय जी रहा हूँ वो वास्तव में जो भक्ति मैंने पिछले कई जन्मों से मैंने शुरू कर रखी है, इस जीवन में भी वो भक्ति में आगे बढ़ा रहा हूँ। और, और कनिष्ठ अधिकारी सोचता है कि हम अपने जीवन में कई बातें करते हैं, हम कार्य भी करते हैं, हम व्यापार भी करते हैं और हम भक्ति भी करते हैं। तो इस प्रकार से दोनों के मनोभाव में अंतर होता है। उत्तम अधिकारी कि हमने जो पांचवा श्लोक हमने पढ़ा, उसमें चार बातें उत्तम अधिकारी से संबंधित दी गई थी, जैसे भजन विज्ञम, अन्य निंदादि शून्यम, शुश्रूषया और संगलब्ध्या। तो भजन विज्ञम अर्थात क्या हुआ? भजन विज्ञम का अर्थ हुआ कि वह अपना मार्ग जानता है, मार्ग पर चलता है और मार्गदर्शन भी करता है। और उसके अलावा वो पूर्ण रूप से भक्ति के सिद्धांतों में दक्ष होता है और इतना दक्ष होता है कि वह रचनात्मकता के साथ वास्तव में भक्ति को सिद्धांतों का उपयोग करते हुए प्रचार प्रसार भी भक्ति का कर सकता है। तो मार्ग जानता है, है मार्ग पर चलता है और मार्गदर्शन भी करता है। मार्ग जानता है मतलब भक्ति के सिद्धांतों को समझता है, न सिर्फ़ समझता है, उन सिद्धांतों का पालन भी करता है, मतलब मार्ग पर चलता भी है। और मार्ग पर चलते चलते वो इतना अनुभव हो जाता है उसको, इतना वो चीज़ों को गहराई से, बारीकियों से समझने लगता है कि अब वो वास्तव में किसी नए भक्त का, किसी नवदीक्षित भक्त का भी मार्गदर्शन बड़ा अच्छे से कर सकता है। तो ये अर्थ हुआ इसका, मार्ग जानता है, मार्ग पर चलता है, मार्गदर्शन करता है। फिर हमने <clears throat> आ, हमने एक अन्य बात समझी, भक्ति विनोद ठाकुर जी का कथन है कि हम उत्तम अधिकारी को कैसे पहचान सकते हैं। तो उसका एक संकेत इस वाक्य से मिलता है कि जो व्यक्ति अनेक अनेक वैष्णव बना सकता है, कोई व्यक्ति नया है, बिल्कुल भक्ति के बारे में नहीं जानता है, लेकिन उत्तम अधिकारी के संपर्क में आता है, उत्तम अधिकारी का संपर्क करके, उसका संग करके, उसकी बातें सुन के, उसके साथ अपना जीवन जोड़कर वो व्यक्ति वास्तव में वैष्णव बन जाता है। तो एक उत्तम अधिकारी ऐसा वैष्णव होता है जो अनेक अनेक व्यक्तियों को वैष्णव वैष्णववाद में परिवर्तित कर देता है, वो व्यक्तियों को वैष्णव बना देता है। तो जिसकी जितनी क्षमता वैष्णव अधिक बनाने की, उस प्रकार से उत्तम अधिकारी की आप पहचान कर सकते हैं। प्रचार में सफलता, तो यहाँ चूँकि हमने बात करी कि वो वैष्णव बना सकता है, तो एक बिंदु ये उठाया जा सकता है कि क्या केवल वैष्णव बनाना ही है या अनेक अनेक अनुयायी जो है अपने साथ जोड़ लेना ही वास्तव में प्रचार में सफलता का सिद्धांत है। हाँ, एक दृष्टिकोण से ये प्रचार में सफलता का एक एक सूचक है, एक सूचकांक है, लेकिन इसमें थोड़ी सी बारीकी पर यदि हम ध्यान करें तो हमें ये वास्तव में समझना चाहिए कि प्रचार में सफलता हमारी इस बात पर आधारित होनी चाहिए कि हम वास्तव में भीतर से कितना परिपूर्ण अपने आप को अनुभव कर रहे हैं। भीतर यदि हमारी भावना इस प्रकार की है कि जो सौभाग्य हमें वैष्णव परंपरा में आने का, वैष्णव सिद्धांतों पर चलने का हमारे गुरुओं के माध्यम से हमें प्राप्त हुआ, वही कृपा वास्तव में मैं अन्यों के साथ उनको बांटना चाहता हूँ, साझा करना चाहता हूँ। तो यदि इस प्रकार की आंतरिक परिपूर्णता पर हमारा प्रचार आधारित होगा तो लंबे लंबे समय तक चलेगा और उसमें जो सफलता मिलेगी वो स्थायी होगी, वो कहीं जाएगी नहीं। लेकिन यदि हम त्रुटिपूर्ण कारणों से निजी स्वार्थी कारणों के कारण प्रचार करते हैं तो हम वास्तव में फिर लंबे समय तक प्रचार में सफल नहीं हो पाएँगे। निजी कारण क्या हुए? हमें धन की आवश्यकता है, दान की आवश्यकता है, हमारा नाम बढ़े, हमें लोग बाग समझें कि हम बहुत ज्ञानवान हैं, इस प्रकार की ये जो स्वार्थमयी जो जो लक्ष्य होते हैं, स्वार्थमयी जो उद्देश्य होते हैं, यदि उनके कारण हम प्रचार कर रहे हैं तो हो सकता है कि आरंभ में हमें कुछ आंशिक सफलता मिल जाए, लेकिन वो सफलता लंबे समय तक नहीं चलती, क्योंकि वह आंतरिक परिपूर्णता पर या निस्वार्थ भाव पर आधारित नहीं होती है। आगे देखते हैं। अब हम <clears throat> इन्हीं जो हमने देखा भजन विज्ञम के बारे में हमने चर्चा करी, फिर अन्य निंदादि का जो विषय था उस पर चर्चा करते हैं। अन्य निंदादि अर्थात <clears throat> जो ये उत्तम वैष्णव होता है, हमने देखा है कि प्रभुपाद जी के जीवन में कई बार लोगों को मूढ़, मूर्ख और अंग्रेजी में जैसे बोलते हैं रास्कल, इस प्रकार के शब्दों का उपयोग किया करते थे। लेकिन हमने ये समझने का प्रयास किया कि एक उत्तम वैष्णव जो इस प्रकार की कठोर भाषा का उपयोग करता है तो वास्तव में वह सामान्य जन को उनकी जो निंद्रा है, जो वास्तव में जो भौतिकता में डूबे हुए हैं, उन्हें जगाने के लिए करता है। कनिष्ठ के लिए अन्य निंदादि का अर्थ क्या हुआ? कनिष्ठ के लिए अन्य निंदादि का अर्थ हुआ कि कनिष्ठ यदि कोई भक्त है तो वह उसकी जो आलोचना करता है वो सामान्य या सामाजिक या एक प्रकार से आ, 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 निजी रूप से उनकी आलोचना करता है, वो सार्वजनिक रूप से नहीं करता है, निजी रूप से उनकी आलोचना करता है और उन्हें वास्तव में उनका मार्गदर्शन करता है। मध्यम अधिकारी को कि वो जब आलोचना करता है तो इस उसका भाव ये होता है कि उसको जो उसका जो प्रचार के प्रति जो उसका रुझान है, जो उसकी जो निजी जो उसकी खूबियां हैं, उनके आधार पर उनको वो मार्गदर्शन करता है कि तुम ये मार्ग अपनाकर वास्तव में भक्ति में आगे बढ़ सकते हो। और यदि किसी उन्नत भक्त से, किसी अन्य उत्तम अधिकारी से उसका किसी कारण से कोई मतभेद हो जाता है तो वो निजी स्तर पर आपस में बातचीत कर कर उन्हें सुलझाने का प्रयास करता है। फिर शुश्रूषया, शुश्रूषया मतलब ऐसे भक्त का हम वास्तव में जितना भी सेवा हम उसकी कर सके उतना कम है। हमें उसकी सेवा जब भी मिले तो उसको करने का पूरा पूरा अवसर उठाना चाहिए। तो सेवा में भी दो प्रकार की सेवाएं होती हैं। एक होती है आधारभूत सेवा। आधारभूत सेवा मतलब जो हमें उन्होंने आज्ञा दी है कि हमें सोलह माला का जप करना है, हमें चार नियमों का पालन करना है, वो आधारभूत सेवा हमें पूरी श्रद्धा के साथ नित्य पालन करते हुए करना चाहिए।
और अन्य जो सेवा हम कर सकते हैं, जैसे उत्तम अधिकारी प्रचार कार्यों में लगे हुए हैं, तो उनके प्रचार कार्यों में हम उनका सहयोग कर सकते हैं। वो जो प्रचार कार्य का, कृष्ण भक्ति के प्रचार कार्य का भार जो उन्होंने अपने कंधों पर उठा रखा है, तो उस भार में कुछ अंश का सहयोग हम उनके साथ कर सकते हैं। <clears throat> संग लब्ध्या, हाँ, तो अब ये संग लब्ध्या शब्द मतलब इसका अर्थ ये है कि ऐसे उत्तम अधिकारी भक्त का संग, हाँ, यदि क्षण भर का भी संग यदि हमें मिले तो वो हमारे जीवन में बड़ा मूल्यवान सिद्ध हो सकता है, तो हमें वो अवसर जो है गंवाना नहीं चाहिए। और ऐसे ही उत्तम अधिकारी से हमें दीक्षा लेनी चाहिए। दीक्षा का उद्देश्य होना चाहिए कृष्ण भावना में प्रगति करना, ना कि केवल फैशन के आधार पर हमें कोई गुरु स्वीकार करना चाहिए। और उसके लिए हमारी योग्यता होनी चाहिए कि हमें वास्तव में अब आध्यात्मिक ज्ञान में हमारी रुचि उत्पन्न हो गई है, हम आध्यात्मिक ज्ञान में आगे बढ़ने के लिए तपस्या करने के लिए तैयार हैं, कष्ट लेने के लिए तैयार हैं, और त्याग करने के लिए तैयार हैं। तो ऐसे जब हमारी मानसिकता हो तो हम दीक्षा लेने के लिए तैयार हो सकते हैं। फिर हमने एक अन्य श्रेणी के भक्त के बारे में बात करी, ये है प्राकृत सहजिया। सहज शब्द होता है सरल, तो प्राकृत सहजिया वास्तव में भगवान का नाम जप तो करते हैं, लेकिन भक्ति के सिद्धांतों का पालन करने में ढीले होते हैं। वो सोचते हैं कि जैसे भगवान श्री कृष्ण जो है वो गोपियों के साथ रास रचाते थे, ऐसे हम भी स्त्रियों के साथ मिलकर रास रचा सकते हैं। तो इससे भक्ति के जो सिद्धांत हैं, जैसे चार नियमों का पालन करना, उनका उल्लंघन होता है। तो ये सहजिया होते हैं, भक्ति के सिद्धांतों को सरल सहज रूप से लेते हैं, लेकिन चूंकि ये नाम जप करते हैं, भगवान का नाम लेते हैं, फिर भी ऐसे भक्तों को हम मन में आदर दे सकते हैं। तो ये हो गया प्राकृत सहज। तो ये था हमारे पिछली कक्षा का थोड़ा सा सारांश, आशा है आपको समझ में आया होगा। हमने श्लोक संख्या तीन, चार और पांच, हाँ, श्लोक संख्या तीन पर हमने तीन कक्षाएं दी, चार पर भी हमने तीन कक्षाएं दी और पांचवें श्लोक पर हमने दो कक्षाएं दी। तो कुल मिलाकर आठ कक्षाएं हमने दी हैं। तो आप देख सकते हैं कि तीन, चार और पांच श्लोक कितने महत्वपूर्ण श्लोक हैं और इन महत्वपूर्ण श्लोकों पर हाँ, हमने एक प्रश्नोत्तरी आपको प्रेषित करी है। तो कृपा करके एक हफ्ते का, एक सप्ताह का समय आपके पास है, तो उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। हाँ, हमारे जो प्रवचन हैं जो YouTube पर उपलब्ध हैं, यदि आपको दोबारा उनको सुनना पड़े तो थोड़ा सा कष्ट लीजिएगा और प्रश्नोत्तरी पर अच्छे से अच्छे करने का प्रयास कीजिएगा, उससे आप ही को ही लाभ होने वाला है। <clears throat> ठीक है, तो हम आज का आज की चर्चा आगे बढ़ाते हैं। तो हम देखते हैं कि स्लाइड में हम कहाँ तक पहुंचे हैं। तो हम श्लोक संख्या पांच तक पूर्ण कर चुके हैं। श्लोक संख्या पांच पूरी कर चुके हैं। इसमें हमने देखा है कि तीन प्रकार के भक्तों का यथोचित सम्मान, तो तीन प्रकार के भक्त हमने कौन कौन से बताए? कनिष्ठ अधिकारी, मध्यम अधिकारी और उत्तम अधिकारी। तो अब आज की श्लोक में, आज के छठवें श्लोक में हम देखेंगे कि उत्तम अधिकारी भक्त के साथ हम विशेष रूप से किस प्रकार का संग करते हैं और हमें किस बात की सावधानी वास्तव में देखनी चाहिए, बरतनी चाहिए। तो पिछले श्लोक में चर्चा हुई तीन प्रकार के भक्तों पर। आज के श्लोक में विशेष रूप से शुद्ध भक्त यानी कि उत्तम अधिकारी के साथ जब हम संग करें तो उसे, उस संग में हमें किन बातों की सावधानी रखनी चाहिए, उस पर हम विशेष रूप से ध्यान देने वाले हैं। तो शुद्ध भक्त को भौतिक दृष्टिकोण से न देखना हाँ तो विशेष रूप से ये इसका आज के श्लोक का मुख्य रूप से विषय रहेगा। हाँ ठीक है। तो ये श्लोक आपके सामने आज यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। <clears throat> श्लोक को हम पहले दोहराएँगे तो मैं पहले श्लोक को दोहराने से पहले कक्षा में थोड़ा सा पूछना चाहूँगा। देखते हैं कक्षा में कौन कौन है। आ, जी तो मेरे ख्याल कक्षा में जीवन प्रभु तो हैं, ठीक है। तो जीवन प्रभु आप बताइए कि ये श्लोक जो है कौन से छंद में लिखा है? ये श्लोक कौन से छंद में लिखा है और किस प्रकार से इसका गायन होना चाहिए? क्योंकि आपको ये ज्ञान उपलब्ध है तो आप बता सकते हैं। आपका माइक्रोफोन म्यूटेड है या अवेलेबल नहीं है? सुन पा रहे हैं आप? थोड़ा सा बताएँ। चलिए, लगता है प्रभु जी सुन नहीं पा रहे हैं। तो हम अन्य कोई भक्त बता सकते हैं कि श्लोक कौन से छंद में लिखा गया है? नहीं बता सकते हैं। चलिए कोई बात नहीं, क्योंकि आप में से अधिकतर लोगों को ये शिक्षा नहीं दी गई है तो इसलिए आप नहीं बता सकते हैं। चलिए मैं ही बताता हूँ आपको। वास्तव में श्लोक जो है वो वसंत तिलक छंद में लिखा गया है। तो हम हमारी जो श्रीमद् भागवत की जो अंग्रेजी की कक्षा होती है उसमें हमने छंद विज्ञान पर चर्चा काफी करी है। आपके साथ चर्चा अभी तक नहीं हुई है हिंदी कक्षा के छात्रों के साथ, तो इसलिए आपका ना जानना स्वाभाविक है। इसको जिस प्रकार से हम ब्रह्म संहिता के श्लोकों का उच्चारण करते हैं उसी प्रकार से इसका भी उच्चारण किया जाएगा। तो आप में से कोई ब्रह्म संहिता का कोई श्लोक जानते हैं? किसी को कोई स्मरण है ब्रह्म संहिता का श्लोक? <clears throat> नहीं, अच्छा चलिए मैं सुनाता हूँ। तो ब्रह्म संहिता का एक बड़ा प्रसिद्ध श्लोक है, वेणुं क्वणन्तमरविन्द दलायताक्षं बर्हावतां समसितं बुधसुन्दराङ्गं कन्दर्पकोटिकमनीय विशेषशोभं गोविन्दमादिपुरुषं तमहं भजामि।
तो ये जो श्लोक है ये वसंत तिलक छंद में लिखा गया है। तो वसंत तिलक छंद की पहचान ये है कि इसमें चौदह अक्षर आते हैं, चौदह, फोर्टीन। अच्छा, अक्षर कितने आते हैं किसी श्लोक में या किसी छंद में, उसकी पहचान कैसे करें? तो देखिए, इसका बड़ा सीधा साधा एक फॉर्मूला है। तो जो लोग देवनागरी लिपि से परिचित हैं, हिंदी में जैसे जो लिपि हम लिखते हैं, तो उनमें जो पूर्ण अक्षर हैं उनको एक एक अक्षर गिना जाए और जो आधे अक्षर हैं उन्हें गिना ही नहीं जाए। तो इस प्रकार से यदि आप एक पंक्ति में किसी श्लोक के अक्षर को गिनेंगे तो आप पाएँगे कि उसमें चौदह अक्षर हैं। तो क्या मैं अनुरोध कर सकता हूं कि कक्षा में उपस्थित, चलिए सुबोध जी, आप पहली पंक्ति में कितने अक्षर हैं आप गिन सकते हैं? सुबोध जी आप सुन सकते हैं?
हाँ जी।
हाँ जी, पहली पंक्ति में।
चश्मा नीचे रह गया।
हाँ जी।
चश्मा नीचे रह गया।
अच्छा, चश्मा नीचे रह गया। <laughs> ठीक है, कोई बात कोई बात कोई बात नहीं।
हाँ इसके इसके हाँ।
तो हम हम अब किससे आग्रह करें? हम आग्रह करते हैं प्रीति माता जी, आप गिन सकती हैं? हरे कृष्णा प्रीति माता जी, सुन सकती हैं आप?
हरे कृष्ण सर।
हाँ जी, हाँ जी। पहली पंक्ति में कितने अक्षर हैं आप गिन सकती हैं? आधे अक्षर नहीं गिनने हैं, पूरे पूरे अक्षर गिनने हैं। चलिए मैं गिन के बताता हूँ, कोई बात नहीं।
पंद्रह है सर।
पंद्रह कैसे गिने आपने? द एक, ट दो, व एक, व तीन, भ चार, व पांच, फिर छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह।
सात, आठ, ग्यारह, बारह।
तो आधे अक्षर मतलब,
अच्छा, ये श को भी मैंने गिना था। हम्म।
हाँ, तो श को नहीं गिनना क्योंकि इसके नीचे हलंत लगा है, हलंत लगा है, तो जो आधे अक्षर है उन्हें नहीं गिनना है।
अच्छा सर। हम्म।
इसी प्रकार से दूसरी पंक्ति में भी गिने, एक, दो, तीन, चार, पांच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। ठीक, तो
हाँ, जिसके नीचे वो लाइन होती है उसको नहीं।
हलंत है, हलंत है उसको नहीं गिनेंगे।
अच्छा सर। हम्म।
हाँ जी, तो इस प्रकार से प्रत्येक पंक्ति में चौदह अक्षर होते हैं, उसको वसंत तिलक बोलते हैं।
ओके।
तो उसको गायन करने की जो लय है वो कैसे है? हाँ, वेणु क्वणंतम अरविंद दलायताक्षम द्रष्टै स्वभाव जनितैर्वपुयश्च दोषै प्राकृतत्वं प्राकृतत्वं प्राकृत्वम् इह भक्तजनस्य पश्येत्। गंगाम्भसां न खलु बुद्बुद फेन पंकैर् ब्रह्म द्रवत्वम् अपगच्छति नीरधर्मैः। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि किसी एक छंद, किसी एक श्लोक का छंद यदि हमें मालूम है और उसको गायन की लय मालूम है तो हम उसको पहचान करके दूसरे श्लोक की या दूसरे पद की भी हम लय जो है वो निकाल सकते हैं। तो ये है वसंत तिलक। छंद का नाम क्या है? वसंत तिलक।
तिलक।
हाँ जी। अब हम श्लोक का अनुवाद थोड़ा सा समझेंगे, प्रत्येक पंक्ति का अर्थ थोड़ा सा समझेंगे। देखिए, दृष्ट ही स्वभाव जनितैर वपु यश्च दोषैर। दृष्ट ही स्वभाव जनितैर वपु यश्च दोषैर। मतलब दृष्ट है मतलब देखना, स्वभाव स्वभाव जनितैर स्वभाव जनितैर मतलब स्वभाव से उत्पन्न, स्वभाव से जन्म लेता हुआ, वपु यश्च वपु यश्च मतलब शरीर से। तो शरीर से या स्वभाव से जन्मित या जन्म लिया हुआ यदि कोई दोष किसी में है और यदि हम उसे देखते हैं तो ये पहली पंक्ति क्या बोलती है? साधारण दृष्टि से ऐसे दोष शुद्ध भक्त के शरीर में प्रकट दिख सकते हैं। <clears throat> दृष्टि स्वभाव जनितैर वपुयश्च, वपु मतलब शरीर, स्वभाव मतलब नेचर, स्वभाव जैसे किसी व्यक्ति का होता है। तो दोष जो है वो दो प्रकार का हो सकता है, या तो स्वभाव का हो सकता है या शरीर का हो सकता है। तो किसी शुद्ध भक्त में शरीर में या स्वभाव में संभवता कोई दोष दिखाई दे, कोई दोष दिखाई दे, न प्राकृतम न प्राकृतत्वम इह भक्त जनस्य पश्येत। किंतु हाँ, किंतु हमें क्या करना चाहिए कि इस प्रकार के भक्त में हमें इस प्रकार का भौतिकवादी दोष जो है उसको देखना नहीं चाहिए। तो यहाँ देखिए, किंतु ऐसे भक्त को भौतिकवादी दृष्टिकोण से नहीं देखा जाना चाहिए। न पश्येत, पश्येत शब्द का क्या अर्थ है?
देखना।
पश्येत शब्द का अर्थ है देखना। तो हमें प्राकृत, प्राकृत मतलब क्या होता है? प्राकृत शब्द कहाँ से आया? प्राकृत शब्द आया प्रकृति से। तो प्रकृति जो चारों तरफ हमारे है वो भौतिक प्रकृति है, तो इसलिए प्राकृत, प्राकृतत्वम, प्राकृतत्वम का अर्थ ये हुआ कि उसे भौतिकवादी दृष्टि से उसको नहीं देखना चाहिए। न प्राकृतत्वम इह, इस भक्त को, इह भक्त जनस्य पश्येत, ऐसे भक्त को भौतिकवादी दृष्टिकोण से नहीं देखना चाहिए। भौतिकवादी दृष्टिकोण से देखने का मतलब क्या हुआ? अरे तो काला है, ये तो गोरा है, ये तो ठिगना है, ये तो लंबा है, ये तो गुस्से वाला है, ये तो चिड़चिड़ा है, ये तो लंगड़ा है, ये तो लूला है, ये तो अंधा है। ये प्राकृत दृष्टिकोण हुआ। शरीर में कमी निकालना या स्वभाव में कमी निकालना या स्वभाव की कमियों को देखना, ये प्राकृत एक प्रकार से दृष्टिकोण को इसको कहा जाएगा। तो पहली दो पंक्तियाँ पहले समझ लीजिए कि साधारण दृष्टि से ऐसे दोष शुद्ध भक्त के शरीर में प्रकट दिख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कोई शुद्ध भक्त है, संभवतः उसकी कोई टांग नहीं है या कोई दृष्टि से बाधित है, या कई बार देख सकते हैं कि कोई शुद्ध भक्त जो है, हो सकता है कि थोड़ा सा क्रोध उसके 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 स्वभाव में दिखाई दे। जैसे हम प्रभुपाद जी के संदर्भ में बात कर रहे थे कि प्रभुपाद जी जो है कई बार लोगों को मूर्ख, मूढ़, रास्कल इस प्रकार से डांट दिया करते थे। तो कोई व्यक्ति सोच सकता है कि भाई ये तो बड़ा क्रोधी किस्म का व्यक्ति है। तो लेकिन यहाँ पर बात जो रूप गोस्वामी जी कह रहे हैं कि साधारण दृष्टि से ऐसे दोष शुद्ध भक्त के शरीर में प्रकट दिख सकते हैं, संभव है आप देखें, लेकिन ऐसे भक्त को भौतिकतावादी दृष्टिकोण से नहीं देखना चाहिए। इसी बात को समझाने के लिए अन्य दो पंक्तियों में रूप गोस्वामी जी एक बड़ा सुंदर उदाहरण देते हैं। वो उदाहरण है गंगा नदी का। गंगाम भसाम न खलु बुद बुद फेन पंकैर। गंगाम भसाम, गंगा, गंगाम भसाम का अर्थ ये हुआ, अम्भसा मतलब क्या हुआ, जल। तो गंगा जल, गंगा जल में न खलु, न खलु बुद बुद फेन पंकैर। बुद बुद किसको बोलते हैं? बुद बुद बोलते हैं बुलबुले को, बबल्स, अंग्रेजी में बोलते हैं बबल्स, बुलबुला। फेन, फेन बोलते हैं झाग को, और पंकैर, पंकैर बोलते हैं कीचड़ को। जैसे एक शब्द आपने सुना होगा पंकज, पंकज बोलते हैं कमल को। पंकज कमल को क्यों बोलते हैं? क्योंकि कमल जो है वो कीचड़ में खिलता है। तो पंक बोलते हैं मिट्टी को, मिट्टी मतलब कीचड़। तो गंगाम बसाम, तो गंगा जल में हो सकता है कि आपको बुलबुले दिखाई दें, आपको झाग दिखाई दें, आपको कीचड़ दिखाई दे, हाँ? लेकिन गंगा जल जो है वो ब्रह्म द्रवत्वम, ब्रह्म द्रवत्वम, ब्रह्म द्रवत्वम मतलब उसकी प्रकृति जो है वास्तव में ब्रह्म है, वास्तव में दिव्य है, है, आध्यात्मिक प्रकृति है। गंगा जल जो है साधारण जल नहीं होता है। जो नल, नल के पानी, जो नल के पानी में जो जल आता है वो गंगा जल का स्वभाव ऐसा नहीं होता है। गंगा जल का स्वभाव है ब्रह्म द्रवत्वम, ब्रह्म अपगच्छति नीर धर्मई। तो ब्रह्म द्रवत्वम है जिसके कारण वास्तव में नीर धर्मई, नीर धर्मई मतलब जल का स्वभाव होता है कि जल स्वभाव के कारण वो वास्तव में उसमें बुलबुले उठते हैं या झाग उठते हैं, या यदि वो बहता है तो थोड़ी बहुत मिट्टी साथ लेकर बहता है। तो हमें जो जल का वो जो स्वभाव है, उसको नहीं देखना है। वास्तव में गंगा जल जो है वो ब्रह्म द्रवत्वम है, दिव्य प्रकृति का है, उसके दिव्य स्वभाव को देखना है। तो जिस प्रकार शुद्ध भक्त में हो सकता है कि स्वभाव से जनित या शरीर से जनित कुछ दोष दिखाई दें, लेकिन हमें ऐसे शुद्ध भक्तों को भौतिक प्रकृति से नहीं देखना चाहिए। ठीक वैसे ही जैसे गंगा जल में आपको बुलबुले दिखाई देते हैं, आपको झाग दिखाई देते हैं, आपको मिट्टी कीचड़ इत्यादि दिखाई देता है, तो हमें गंगा जल में वास्तव में मानना चाहिए कि ये ब्रह्म द्रवत्वम है, ये दिव्य प्रकृति का है। तो हमें उस जल के धर्म के कारण उत्पन्न हुए जो उसके अंदर जो छोटी मोटी जो कमियाँ हैं उनको दिखाई नहीं, उनको देखना नहीं चाहिए। तो ये मुख्य रूप से इस श्लोक का अनुवाद है। <clears throat> तो अब हम आग्रह करेंगे कि कक्षा में कोई भक्त जो है वो इसके अनुवाद को पढ़ें। मैं आग्रह कर सकता हूँ किसी से। भक्तवत्सल गौर प्रभु, आप पढ़ना चाहेंगे?
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
दंडवत प्रणाम प्रभु, आप पढ़ना चाहेंगे जो सामने स्लाइड में लिखा है प्रभुपाद जी का अनुवाद?
जी जी प्रभु जी।
जी।
जी प्रभु जी। अपनी मूल कृष्ण भावना भावित स्थिति में रहते हुए शुद्ध भक्त अपने आप को शरीर नहीं मानता। ऐसे भक्त को भौतिकतावादी दृष्टिकोण से नहीं देखा जाना चाहिए। निसंदेह भक्त के निम्न कुल में उत्पन्न होने, उसके कुरूप चेहरे, विकृत शरीर या रोगी शरीर की परवाह नहीं करनी चाहिए। साधारण दृष्टि से ऐसे दोष शुद्ध भक्त के शरीर में प्रकट दिख सकते हैं, लेकिन इन सब दिखने वाले दोषों के बावजूद शुद्ध भक्त का शरीर कभी दूषित नहीं हो सकता। यह ठीक गंगा जल के समान है, जो कभी-कभी वर्षा ऋतु में बुदबुदे, फेन तथा कीचड़ से पूरित हो जाता है, किंतु कभी दूषित नहीं होता। अतएव जो लोग आध्यात्मिक ज्ञान में उन्नत हैं, वे जल की अवस्था का विचार किए बिना गंगा में स्नान करेंगे। हरे कृष्ण।
उत्तम उत्तम। हरे कृष्णा प्रभु जी, उत्तम। जी, तो ये अनुवाद है, हमने चर्चा करी ली है, आशा है जो पढ़ा है प्रभु जी ने आपको समझ में आया होगा, नहीं तो पुस्तक में दोबारा पढ़िएगा, स्लाइड जब हम भेजेंगे तो उसमें फिर से आप पढ़ सकते हैं। आगे चलते हैं। <clears throat> अब हम इस श्लोक की थोड़ा सा गहराई से इसका अध्ययन करेंगे और अलग-अलग बातों पर इसमें विचार करेंगे जो भी यहाँ पर श्लोक में हमने देखी हैं। विशेष रूप से प्रभुपाद जी के जीवन से हम कई कई कथाएँ उद्धरण लेकर हर बिंदु को थोड़ा-थोड़ा समझाने का प्रयास करेंगे। तो आज की जो कक्षा है मुख्य रूप से तीन विषयों में विभाजित है।
सबसे पहले हम चेतना के ऊपर थोड़ा प्रकाश डालेंगे, वास्तव में चेतना का अर्थ क्या होता है और विशेष रूप से शुद्ध चेतना को हम कैसे समझ सकते हैं। तकनीकी दृष्टिकोण से आध्यात्मिक ग्रंथों के आधार पर शुद्ध चेतना वास्तव में उसकी परिभाषा क्या है, उसको हम कैसे समझ सकते हैं, और एक उत्तम अधिकारी या एक उन्नत भक्त जो है वो शुद्ध चेतना का उसके जीवन में क्या अर्थ है, वो हम थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। तो पहला विषय तो ये रहेगा। दूसरा विषय देखिए, दूसरा विषय है शुद्ध भक्त को देखने का दृष्टिकोण। तो अब अलग-अलग दृष्टिकोणों की हम बात करेंगे इस विषय में, और, और मुख्य रूप से जो हमारी पूरी कक्षा रहेगी वो इस विषय पर ही मुख्य रूप से आधारित रहेगी। तो अलग-अलग दृष्टिकोण कैसे हो सकते हैं? अलग-अलग दृष्टिकोण हो सकते हैं कि भाई इसका शरीर जो है वो बाधित है, कोई लंगड़ा है या कोई अंधा है, या जन्म से वास्तव में इसका जन्म जो है वो निम्न कुल में हुआ है, या कि वास्तव में, में भी संभवतः किसी एक निम्न कुल में इसका जन्म हुआ है, किसी शूद्र परिवार में जन्म हुआ है, या किसी अन्य किसी निम्न कुल में इसका जन्म हुआ है। तो इस प्रकार से जन्म के आधार पर भी दृष्टिकोण हम देख हमारा हो सकता है, या हमारा दृष्टिकोण ये हो सकता है कि ये तो विदेशी है, या ये तो आ, आ, मुसलमान समाज से आता है, या किसी अन्य धर्म के समाज से आ सकता है। तो इस प्रकार से हमारा भौतिकवादी दृष्टिकोण भी हो सकता है, ये तो गरीब से है या अमीर है, इस प्रकार का भी हो सकता है। या ये भक्त तो वास्तव में त्रुटियां बहुत करता है, इसने इसने जो आज हाँ वर्तमान समय में जो लेख प्रकाशित किया उसमें कुछ त्रुटियां हमको देखने को मिली, तो हम कैसे ये तो चूंकि त्रुटियां करता है तो वास्तव में उत्तम उत्तम श्रेणी का कैसे हो सकता है। तो इस प्रकार से अलग-अलग दृष्टिकोणों का उदाहरण लेते हुए हम हर दृष्टिकोण पर थोड़ा सा विस्तार से चर्चा करेंगे कि भाई इसका अर्थ क्या है, उसको समझने का प्रयास करेंगे। और फिर अंत में एक भक्त की महिमा को समझने का प्रयास करेंगे कि एक वास्तव में भक्त को हमें किस दृष्टिकोण से देखना चाहिए। फिर आगे चलते हैं। <clears throat> सबसे पहले हम बात करेंगे शुद्ध चेतना, जैसा कि प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में इस श्लोक के लिखा है। तो देखिए, चेतना के बारे में हम बहुत चर्चा कर चुके हैं। वास्तव में हमारी जो संस्था है जिसका नाम है ISKCON, International Society for Krishna Consciousness, तो इसका पूरा पूरा जो इसका एक्सपेंशन जब हम करते हैं, International Society for Krishna Consciousness, तो ये कॉन्शियसनेस शब्द का अर्थ क्या होता है? कॉन्शियसनेस शब्द का हिंदी में अनुवाद क्या होता है, कौन बता सकते हैं? कॉन्शियसनेस शब्द का हिंदी में कैसे अनुवाद करते हैं, आप में से कौन बता सकते हैं? <clears throat> रुक्मणी माता जी बताइए।
हरे कृष्ण।
चेतना प्रभु जी।
हाँ, चेतना, बिल्कुल उचित आपने उत्तर दिया। जब आप प्रभुपाद जी की पुस्तकें देखेंगे तो इसको दूसरे प्रकार से भी इसका अनुवाद किया जाता है, भावना। भावना, चेतना कहिए, भावना कहिए, है, अंदर का, अंदर की एक प्रकार से आप ये कहिए कि उसका भाव कैसा है, उसकी चेतना कैसी है। तो चेतना जो है वो उसको आप दो प्रकार के विभागों में बांट सकते हैं। तो पहले प्रकार की चेतना हुई भौतिक चेतना और दूसरी चेतना हुई आध्यात्मिक चेतना। तो भौतिक चेतना को, जिस व्यक्ति की चेतना भौतिकवादी होती है, भौतिकतावादी होती है, वो मुख्य रूप से उसे आप कैसे पहचान सकते हैं? उसे आप इस तरह इस प्रकार से पहचान सकते हैं कि उसका इंद्रिय तृप्ति करने में बहुत रुझान होता है, भोग विलास करने में बहुत रुझान होता है। वो हमेशा आपसे भोग विलास करने की बात करेगा, चलो आज तो चाट पकौड़ी खाते हैं, आज तो सिनेमा देखने जाते हैं, आज तो कहीं ना नृत्य देखने जाते हैं, आज तो कहीं कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें बड़ा मजा आए, कहीं आज लंबी राइड पर चलते हैं, कहीं बहुत तेज मोटरसाइकिल चलाते हैं, हैं? तो <clears throat> ये भोग विलास करना है, कहीं शॉपिंग करते हैं बहुत पैसा खर्च करके, कहीं लंदन, पेरिस, अमेरिका घूमना जाना, ये उस भोग विलास करने की मानसिकता होती है जिसे भौतिकतावादी मानसिकता कहते हैं। हमेशा अपने शरीर को भोग विलास में डुबोए रखना। दूसरी मानसिकता होती है आध्यात्मिक मानसिकता। तो आध्यात्मिक मानसिकता या दूसरे प्रकार की चेतना जिसे हम कह सकते हैं, वो होती है आध्यात्मिक चेतना। आध्यात्मिक चेतना वाले व्यक्ति का रुझान भौतिकवादी चेतना व्यक्ति के रुझान से बिल्कुल विपरीत होता है। आध्यात्मिकवादी व्यक्ति जो होता है वो वास्तव में हमेशा भगवान से प्रेम करने के बारे में, हमेशा उनकी सेवा करने के बारे में उसकी रुचि रहती है। उसका ध्यान विशेष रूप से इसी बात पर रहता है कि कैसे मैं किसी अन्य व्यक्ति की सेवा कर सकूं, किसे कैसे उसे भगवान की भक्ति में लगा सकूं, इस प्रकार से ये होती है आध्यात्मिक चेतना। तो दो प्रकार की चेतनाएं होती हैं, भौतिक चेतना और आध्यात्मिक चेतना। तो ये समझने का प्रयास कीजिए। आगे हम चलते हैं। <clears throat> अब यहाँ पर पहला बिंदु पर ध्यान दीजिए, केवल शुद्ध भक्त ही वास्तव में भौतिक चेतना को लांघ सकता है। तो अपनी चेतना, मान लीजिए हमारी चेतना जो है भौतिकतावादी है, हमारे अंदर भोग विलास करने की प्रवृत्ति जो है बड़ी बड़ी सशक्त है, बड़ी मजबूत है। तो उस भौतिकतावादी चेतना से हम ऊपर कैसे उठ सकते हैं? इस भौतिकतावादी चेतना से हम वास्तव में अपने आप को भक्ति वाले कार्यों में लगाकर ही ऊपर उठ सकते हैं। तो यहाँ पहला बिंदु जो इस स्लाइड में आप देख रहे हैं, तो उसमें लिखा है केवल शुद्ध भक्त ही वास्तव में भौतिक चेतना को पार कर सकता है।
भौतिक चेतना से प्रभावित नहीं होता है वो। भौतिकवादी जो उसके सामने जो प्रलोभन हर समय मान लीजिए अगर उसको दिए जाएँ तो वो उनको उन, उनसे प्रभावित नहीं होगा। उनसे वो वास्तव में निष्प्रभावित रहेगा या अप्रभावित रहेगा। <clears throat> तो कहाँ से हमें ये बात पता लग रही है? शास्त्रिक दृष्टिकोण से यदि देखें तो भगवत गीता के चौदहवें अध्याय में छब्बीसवें श्लोक में ये बात लिखी गई है और फिर भक्ति रसामृत सिंधु में भी जो शुद्ध भक्ति की परिभाषा है, उन दोनों से हम ये समझ सकते हैं कि वास्तव में अगर हम भक्ति में पूर्ण रूप से लगे हुए हैं, हंड्रेड परसेंट, सौ प्रतिशत, तो हमारे अंदर भौतिक चेतना उत्पन्न होने का प्रश्न ही नहीं उठता है। तो देखिए चौदहवें अध्याय का छब्बीसवां श्लोक क्या कहता है गीता का? माम च यो व्यभिचारेण भक्ति योगेन सेवते स गुणान समतीतेतान ब्रह्म भूयाय कल्पते। तो श्री कृष्ण इस श्लोक में बता रहे हैं, माम च यो व्यभिचारेण, अव्यभिचारेण, अव्यभिचारेण मतलब बिल्कुल अविचलित भाव से, बिना रुके, बिना किसी और अन्य चेतना में अपने आप को संलिप्त करते हुए, बिल्कुल अविचलित भाव से जो मेरी माम माम मतलब मेरी, श्री कृष्ण अपने लिए कह रहे हैं, जो मेरी अविचलित भाव से भक्ति योगेन सेवते, भक्ति योगेन सेवते मतलब भक्ति योग में लगा हुआ रहता है, सेवते हर सभी परिस्थितियों में, हर परिस्थिति में जो अविचलित भाव से मेरी भक्ति में लगा रहता है। अब आ, आगे देखिए, मुख्य मुद्दे की बात यहाँ आती है। सगुणान समतीत्यैतान है, गुणान, गुणान शब्द का मतलब क्या है? गुण। भगवत गीता में तीन प्रकार के गुण बताए गए हैं, है? कौन कौन से गुण बताए गए हैं? कौन बता सकते हैं कौन कौन से गुण बताए गए हैं तीन प्रकार के?
सत्व रजस तमस।
तमो रजस और सत।
हाँ जी, सुंदर। सत्व, रजस और तमस। हाँ? सगुणान समतीत्यैतान। समतीत्यैतान का अर्थ हुआ लांघना। आपने जैसे वो हंड्रेड मीटर हर्डल रेस देखी है जो ओलंपिक में होती है, जो एशियन गेम्स में होती है, जिसमें हर्डल्स लगे हुए होते हैं, बाधा दौड़ जिसे बोलते हैं, और जो धावक होता है वो उनको कूद कूद कर, फांद फांद कर वास्तव में उसे आगे अंतिम रेखा तक पहुँचना होता है। तो लांघना, लांघना मतलब ऊपर से निकलना है। तो गुण जो है हमारे को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। रजोगुण एक प्रकार से प्रयास करता है, तमोगुण एक प्रकार से प्रयास करता है, और सत्वगुण भी प्रयास करता है, है हमें बांधने का। लेकिन जो 24 घंटा यूँ कहिए कि जो अविचलित भाव से भगवान की भक्ति में लगा रहता है, वो जैसे वो हर्डल क्रॉस कर देता है ना, जैसे धावक, उसी प्रकार से ये जो शुद्ध भक्त है, जो अविचलित भाव से भक्ति में लगा हुआ है, ये उन प्रकृति के गुणों को लांघ जाते हैं। और ब्रह्म भूयाय कल्पते, और इस प्रकार ब्रह्म के स्तर पर पहुँच जाते हैं। ब्रह्म के स्तर पर पहुँचने का मतलब क्या होता है, कौन बताएँगे? ब्रह्म के स्तर पर पहुँचने का अर्थ क्या हुआ? <clears throat> सरल शब्दों में समझाइए। ब्रह्म भूयाय कल्पते, ब्रह्म के स्तर पर पहुँचना।
कौन बता हाँ free from
Free from uh, this thing, that is lack pay, lack pay, free from lack,
हाँ लैग पाई लैग पाई का लैग पाई का विस्तार कीजिए जीवन प्रभु।
lack pay.
लैग पाई मतलब
Lust, anger, uh, greed, um, lust, anger, um, greed, uh, pride, uh, illusion, uh, envy.
pride greed pride illusion envy envy.
काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर्य से दूर।
Oh my, yeah.
अरे वाह सुंदर। प्रीति माता जी ने अनुवाद भी कर दिया। हाँ, काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर्य। तो ये जो गुण है ये हमारे अंदर किस प्रकार के भाव उत्पन्न करते हैं? जैसे रजोगुण और तमोगुण है, काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर्य। ये रजोगुण तमोगुण का काम ही ये है, काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर्य उत्पन्न करना। तो जो व्यक्ति अविचलित भाव से भक्ति में लगा रहता है, वो गुणों को पार कर जाता है। मतलब क्या? काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर्य साफ, हृदय से साफ। तो अभी जो जो हृदय है वो कैसे हो गया? एकदम सफेद। सफेद मतलब एकदम चम चमाचम। जैसे वो एडवर्टीजमेंट आता है ना, रिम की रिन की चमकार, हाँ, क्या है वो, मेरा मेरी धोती तुम्हारी धोती से या मेरी साड़ी तुम्हारी साड़ी से सफेद कैसे, वो वो आ, एक एडवर्टीजमेंट आता है ना। तो इसी प्रकार से जब ये सब गुणों से पार कर जाते हैं तो ब्रह्म भूयाय कल्पते। तो ब्रह्म भूयाय कल्पते का बड़े सरल शब्दों में अर्थ क्या हुआ? मेरी साड़ी जो है बिल्कुल एकदम चमाचम हो गई है, या मेरा कुर्ता जो है वो एकदम बिल्कुल सफेद चमाचम हो गया, उस पर कोई भी दाग नहीं लगा हुआ है। किस चीज का दाग नहीं लगा हुआ है? काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर्य। तो ऐसी अवस्था को क्या कहते हैं? ब्रह्म भूयाय कल्पते। ब्रह्म भूयाय, तो ब्रह्म शब्द जो है वो इस श्लोक में भी आया है, ब्रह्म द्रवत्वम। तो गंगा जल जो है वास्तव में ब्रह्म है। ब्रह्म द्रवत्वम मतलब दिव्य है, वो किसी भी विकार से ऊपर है, लेकिन हो सकता है कि पानी के कारण उसमें कुछ बुलबुले कुछ मिट्टी विट्टी आ गई हो, लेकिन वास्तव में गंगा जल जो है एकदम निर्मल और एकदम ना केवल निर्मल, वास्तव में ब्रह्म द्रवत्वम, ब्रह्म द्रवत्वम निर्मलता की परिभाषा से भी ऊपर है। हाँ, तो ये इसका आप एक गीता के श्लोक से आप ये समझ सकते हैं कि शुद्ध भक्त जो है उसकी चेतना पूर्ण रूप से आध्यात्मिक होती है। ब्रह्म भूयाय। भक्ति रसामृत सिंधु में शुद्ध भक्ति की परिभाषा दी गई है। हाँ, शुद्ध भक्ति की परिभाषा दी गई है। हाँ, उपदेशामृत पुस्तक का समापन करने के बाद हम अगली जो पुस्तक पढ़ने वाले हैं वो है भक्ति रसामृत सिंधु। भक्ति रसामृत सिंधु वास्तव में एक वैसी पुस्तक है जिसमें भक्ति का विज्ञान बताया गया है, अनेक अनेक परिभाषाएं हैं। तो एक परिभाषा शुद्ध भक्ति की भक्ति रसामृत सिंधु में दी गई है, वो क्या है? अन्याभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्माद्यनावृतम आनुकूल्येन कृष्णानुशीलनम भक्तिरुत्तमा।
तो ये देखिए, अंत में जो भक्ति उत्तमा है, इसका अर्थ यह है कि ये जो हम बता रहे हैं ये वास्तव में शुद्ध भक्ति उसे कहते हैं। किसे कहते हैं? सुनिए, पहली पंक्ति पर ध्यान दीजिए, पहली पंक्ति पर ध्यान दीजिए। अन्य अभिलाषिता शून्यम, किसी भी भौतिक लाभ की कामना किए बिना, कोई भौतिक लाभ की कामना नहीं है। ज्ञान कर्माद्य अनावृतम, किस प्रकार का भौतिक लाभ? ना तो उसको कोई ज्ञान की आ, कामना है, ना ही कर्म की, कर्म आदि, कर्म की या और किसी छोटी मोटी वस्तु की कोई कामना है। अन्य अभिलाषिता शून्यम, अन्य अभिलाषिता शून्य है और ज्ञान कर्म से वो अलग है, ज्ञान कर्म से वो मुक्त है। ऐसा कार्य, ऐसी सेवा, ऐसी गतिविधि यदि कोई है तो वास्तव में उसे कहते हैं शुद्ध भक्ति। और कृष्ण के अनुशील है, कृष्ण के अनुकूल भाव से की गई है, तो उसे कहते हैं शुद्ध भक्ति। तो यहाँ विशेष रूप से ध्यान देने वाली बात यह है कि शुद्ध भक्ति में किसी भौतिक लाभ की कामना नहीं की जाती है, ना कोई सकाम कर्म किया जाता है। सकाम कर्म क्या कि यदि हम ये पूजा करेंगे तो हमें स्वास्थ्य अच्छा मिलेगा, ये पूजा करेंगे तो हमें अच्छी पत्नी मिलेगी, अच्छा पति मिलेगा, ये सकाम कर्म के द्वारा की गई आध्यात्मिक गतिविधि है। ज्ञान मतलब क्या है? हाँ, यदि हम इस प्रकार से साधना करेंगे, इस प्रकार से ध्यान लगाएँगे तो हम निर्विशेष ब्रह्म में लीन हो जाएँगे, हम जो है वो मुक्त हो जाएँगे, ब्रह्म लीन हो जाएँगे। तो इसे ज्ञान कर्मादि अनावृतम कहा गया है। तो ना तो उसको व्यक्ति को कोई मुक्ति की कामना है, ना उस व्यक्ति को किसी सकाम कर्म की कामना है, सकाम मतलब कोई फ्रूटिव रिजल्ट की कोई कामना है, ना कोई उसे भौतिक लाभ की कामना है। ऐसी कामना रहित गतिविधि से जब श्री कृष्ण की अनुकूल भाव से सेवा कोई व्यक्ति करता है तो उसे शुद्ध भक्ति कहते हैं। तो कहने का भाव यह है, यहाँ जो हमने जो आपको पहली स्लाइड में आपको यहाँ जो दो बातें बताई थी कि भौतिक चेतना और आध्यात्मिक चेतना, ये दो चेतनाओं के दो प्रकार होते हैं। और जो आध्यात्मिक, जो उत्तम अधिकारी होता है, जो उन्नत भक्त होता है, उसमें भौतिक चेतना का लेश मात्र भी उत्पन्न नहीं रहता है। तो ये बात हम आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं इन दोनों शास्त्रों के उदाहरणों से। अब हम आगे चलते हैं। <clears throat> ये जो स्लाइड है ये थोड़ा ध्यान से देखिए। शुद्ध भक्तों को देखने का दृष्टिकोण। तो यहाँ शुद्ध भक्त को देखने के अलग-अलग दृष्टिकोण के बारे में ये उनकी सूची है। शुद्ध भक्तों को देखने तथा उनके साथ व्यवहार में होने वाले दोष, दोषपूर्ण दृष्टिकोण की सूचियाँ हैं, सूची है ये। पहला क्या दृष्टिकोण हो सकता है? शारीरिक कमी, कि ये तो पंगु है, ये तो नेत्रों से बाधित है, अंधा है, या तो ये तो तोतला है, उससे बोला नहीं जा रहा है, या इसको तो लकवा मार गया है, या इसको एक प्रकार से ठीक से ये आ, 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 सुन नहीं पाता है। तो शारीरिक कमियाँ।
तो ये देखना कि भाई तो शारीरिक रूप से एक प्रकार से विकलांग है। तो चूँकि ये शारीरिक रूप से विकलांग है, अपूर्ण है तो ये वास्तव में हमारा मार्गदर्शन नहीं कर सकता है। तो ये दोषपूर्ण एक प्रकार से भाव हो गया, दोष दोष हो गया हमारे दृष्टिकोण में। फिर निम्न जन्म निम्न जन्म मतलब कि किसी आ, ऐसे परिवार से आता है जो सामाजिक दृष्टिकोण से जिसको हीन मान सकते हैं या जिसको निम्न मान सकते हैं कि या तो ये ऐसे परिवार में जन्म हुआ है जिसमें वास्तव में इसका इसके पास ना तो बहुत अधिक धन था ना इसके पास बहुत अधिक साधन थे या इसके माता पिता जो थे वो अपराधी थे या वो एक प्रकार से किसी इस प्रकार का कार्य करते थे जो सामाजिक दृष्टिकोण से जिसको बड़ा उच्च श्रेणी का नहीं माना जा सकता। इस प्रकार से निम्न जन्म। तो भूल चूक हो जाना, भूल चूक हो जाना मतलब कोई छोटी मोटी कोई त्रुटि जो है वो होना, जैसे किसी श्लोक का उदाहरण जो है वो गलत दे देना या किसी लेख में कोई त्रुटि कर देना तो ये भूल चूक के अंतर्गत इस प्रकार के दोष आ सकते हैं। उच्च पद से ईर्ष्या का भाव रखना तो उच्च पद मतलब चूँकि ये भक्त जो है काफ़ी प्रगति कर चुके होते हैं, उन्नत हो चुके होते हैं कई बार इनका वास्तव में बड़े लोकप्रिय भी हो जाते हैं तो कई बार इनको एक प्रकार से लोग बाग ईर्ष्या के दृष्टिकोण से भी देखने लगते हैं। तो ये ईर्ष्यापूर्ण दृष्टिकोण एक प्रकार से ये भी एक प्रकार का दोष है हमारे व्यवहार में। अनुशासनात्मक कार्यवाही। अनुशासनात्मक कार्यवाही मतलब जब कई बार किसी ऐसे व्यक्ति को ऐसे उत्तम भक्त से कोई ईर्ष्या हो जाए और ये व्यक्ति जो है वो समाज में बड़े ऊँचे पद पर बैठा हो और अपनी ईर्ष्या के कारण वास्तव में शुद्ध भक्त के ऊपर ये कोई अनुशासनात्मक कार्यवाही करे तो ये भी एक बड़ा दोषपूर्ण हमारा एक व्यवहार है। आलोचना करना इस ईर्ष्या के कारण हमें आलोचना करने लगते हैं कि ये तो वास्तव में या उनके जो अचीवमेंट्स हैं, उनके जो उन्होंने जो बातें अपने जीवन में हासिल करी हैं, जो सफलताएँ हासिल करी हैं, उनकी आलोचना करना, उनको उचित रूप से दृष्टिकोण से ना देखना, उनको सलाह देना, आपको तो ऐसे नहीं करना चाहिए, आपको वैसे करना चाहिए, या उनको सुधारना, आपने ये ठीक नहीं किया, आपने वो ठीक नहीं किया। तो ये जब हम स्वयं उन्नत भक्तों के स्तर पर नहीं हैं, हम स्वयं कनिष्ठ स्तर पर हैं या मध्यम स्तर पर हैं, तो उन्नत भक्तों के साथ हमारा इस प्रकार का व्यवहार हाँ, कि शारीरिक रूप से कमी निकालना, जन्म में कमी निकालना, उनके कार्य में कमी निकालना, उनके प्रति ईर्ष्या का दृष्टिकोण रखना, ईर्ष्या के दृष्टिकोण से प्रेरित होकर कोई अनुशासनात्मक कार्रवाई कर बैठना, उनकी आलोचना करना, उन्हें सलाह देना या उन्हें सुधारने का प्रयास करना, ये सब वास्तव में एक दोषपूर्ण व्यवहार है जिनसे हमें बचना चाहिए।
तो कक्षा का विषय क्या है? कक्षा का विषय है कि जो आध्यात्मिक रूप से वास्तव में उन्नत हैं, उत्तम अधिकारी हैं, ऐसे भक्तों के साथ हमें व्यवहार में बड़ी सक, बड़ी सावधानी रखनी चाहिए और उनसे इस प्रकार का व्यवहार नहीं करना चाहिए। तो ये यदि हम इस प्रकार का व्यवहार करते हैं तो वास्तव में हमारी स्वयं की आध्यात्मिक प्रगति के लिए, भक्ति में प्रगति के लिए वो काफ़ी बड़ी बाधा हमारे लिए बन सकता है। <clears throat> अब हम एक एक करके अलग अलग बातों पर थोड़ा थोड़ा प्रकाश आपके लिए डालेंगे। शारीरिक कमियाँ। तो शारीरिक कमियाँ अर्थात जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया, शरीर में कोई ना कोई कमी होना। कई बार कोई रोगी हो सकता है, वो भी शारीरिक शारीरिक कमी के अंतर्गत आता है। मान लो खांसी होती है, उसे बड़ा बलगम आता है, उसे बार बार थूकना पड़ता है, या और कोई इस प्रकार का दोष आप देख सकते हैं, शरीर में कोई कमी है, कहीं कोई अंग जो है वो वो वास्तव में बाधित है, दृष्टि बाधित है, इस प्रकार से। तो ये शारीरिक कमियाँ हैं। तो कई बार हम ऐसे भक्त के साथ संग करते हुए, ऐसे व्यक्ति के साथ संग करते हुए जो वास्तव में उन्नत है, भक्ति में काफ़ी आगे बढ़ा हुआ है, लेकिन शरीर में कमी है, तो हम वास्तव में हमारे मन में विचार ये आ सकता है कि क्या ये कमी इस व्यक्ति के पूर्व जन्म के कर्मों के कारण है? यदि इसकी ये कमी शरीर में जो कमी है पूर्व जन्मों में कर्मों के कारण है, कोई इसने पाप किया है या कोई उसने दोष किया है पूर्व जन्म में, तो एक तो व्यक्ति वास्तव में हमें हमारा मार्गदर्शन करने के लिए उपयुक्त नहीं है, ये मन में भाव हमारे आ सकता है। तो क्या ये कुकर्मों के कारण है ऐसे व्यक्ति के? तो यहाँ हमें वास्तव में समझना चाहिए, एक बात स्पष्ट रूप से समझनी चाहिए, ये केवल उन्नत भक्त के संबंध में ही नहीं है, ये किसी एक साधारण व्यक्ति के साथ जब हम व्यवहार कर सकते हैं करते हैं और उस देखते हैं कि उस व्यक्ति के जीवन में कोई कठिनाई है, कोई उसके जीवन में कोई कमी है, कोई समस्या है, और हम इस बात को मान लें कि भाई वास्तव में तो उसके पूर्व जन्म के कर्मों के कारण है, तो पापी है, दोषी है, तो हमें हम उस व्यक्ति के सामने या उस व्यक्ति के प्रति हीन दृष्टिकोण रखें या हीन भावना रखें तो ये उचित नहीं है। तो हमें मुख्य रूप से समझना चाहिए कि कर्म के सिद्धांत का एक प्रकार से दुरुपयोग हम करते हैं। कर्म के सिद्धांत का दुरुपयोग क्या हुआ? कर्म के सिद्धांत का दुरुपयोग ये हुआ कि यदि हम किसी जीव का, किसी व्यक्ति का जीवन में हम कठिनाई देखते हैं और उसे सोचने लगते हैं कि तो इसके पूर्व जन्म के कारण है, तो इसे भोगते रहना चाहिए, हमें इसमें हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, हमें शांति से एक कोने में खड़े होकर देखते रहना चाहिए और हमें कुछ नहीं करना चाहिए, तो इस, ये तो अपने कर्मों का फल भुगत रहा है या भुगत रही है। तो ये वास्तव में कर्म के सिद्धांत का एक दो, हम एक एक गलत दृष्टिकोण है, गलत उपयोग है। तो हमें यहाँ समझना चाहिए कि कर्म का सिद्धांत मुख्यतः जवाबदेही तय करने के लिए होता है। जवाबदेही तय करने का मतलब क्या है? कर्म के सिद्धांत को हमें इस प्रकार से देखना चाहिए कि यदि हम उसको अपने जीवन में आ, हमें अपनी जीवन में उसको लागू करने के देखना चाहिए, ना कि किसी दूसरे व्यक्ति के जीवन में क्या चल रहा है उस आधार पर उसको देखना चाहिए। अपने जीवन में लागू करने का मतलब क्या है कि यदि हम कोई गलत कर्म करेंगे तो हम वास्तव में हमें उसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। तो हम, हमें फिर अपने कर्मों की जवाबदेही हमें लेनी पड़ती है, उसका उत्तरदायित्व लेना पड़ता है ना। अगर हमें पता लगेगा कि हम कोई गलत कर्म करेंगे, भले ही कोई सरकार नहीं देख रही है, भले ही कोई दूसरा व्यक्ति नहीं देख रहा है, लेकिन भगवान तो देख रहे हैं। अगर यदि हम कोई गलत कर्म करेंगे तो भगवान देख रहे हैं और हमें उसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। कर्म के मुख्य, कर्म के सिद्धांत का मुख्य उपयोग हमें यहाँ करना चाहिए, ना कि इसलिए करना चाहिए कि यदि हम देखें कि कोई व्यक्ति परेशानी में है, कोई व्यक्ति तकलीफ में है, कोई व्यक्ति दुखी है और हम सोचें कि ये तो इसके कर्मों के कारण ही दुखी है, तो हमें इसका कोई, हमें यहाँ कोई हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। तो वास्तव में ऐसा नहीं है, कर्म के सिद्धांत का ये दुरुपयोग है। तो ये वास्तव में जवाबदेही से भागना है। जवाबदेही से भागना मतलब अपने धर्म से भागना है। जैसे जैसे उदाहरण के लिए कुछ उदाहरणों को देकर समझते हैं। <clears throat> एक बालक है जो रात को रोता है और माँ यदि सोचने लगे कि ये बालक जो रो रहा है तो अपने पूर्व जन्म के कर्मों के कारण रो रहा है और मुझे कुछ नहीं करना चाहिए, इसे रोते देना रो, रोते रहने देना चाहिए, तो क्या उचित उपयोग होगा कर्म के सिद्धांत का? नहीं। माँ को क्या सोचना चाहिए? माँ ये सोचती है कि ये रो रहा है तो मैं इसकी सेवा करूँ, माँ अपने कर्तव्य मेरा क्या है इस बच्चे के प्रति, मैं उसको पूरा करूँ और इसके रोने को, इसको जो भी कष्ट हो रहा है उसको रोकूं। तो ये उचित, हमें अपना धर्म जो है वो करना चाहिए। यदि हम किसी सामने वाले व्यक्ति को किसी कठिनाई में देखते हैं, किसी परेशानी में देखते हैं, ना कि ये कि भाई ये इसके कर्मों के कारण है, बल्कि हमें सहायता करनी चाहिए। बल्कि यदि हम सहायता नहीं करते हैं किसी कारण से, तो वो एक प्रकार से हम एक प्रकार से एक बुरा कर्म अपने लिए, अपने ऊपर अपने लिए ले लेते हैं। जैसे अर्जुन के साथ हो रहा था, अर्जुन देख रहा था कि अधर्मी लोग हैं, इन्होंने इतना अधर्मपूर्ण जो है राज्य कर रहे हैं और मैं यदि युद्ध ना करके, भगवान कहते हैं यदि तुम युद्ध नहीं करोगे तो एक प्रकार से तुम कर्म के भागी होगे, तुम्हें कर्म का कर्म भोगना पड़ेगा इसका, युद्ध ना, युद्ध से भागने का। फिर अगर कोई एक व्यक्ति जिसने पूरी ईमानदारी से अपना धन कमाया है, वो कोई चोर जो है उसका धन लूट के ले जाए और पुलिस वाले के पास हम रिपोर्ट लिखवाने जाएं और पुलिस वाला कहे कि अरे मैं तो रिपोर्ट नहीं लिखता है, तो वास्तव में इसके कर्मों के कारण ये बेचारा लुट गया, तो रिपोर्ट लिखने की क्या जरूरत है, तो अपने कर्म के फल भोग रहा है। नहीं, पुलिस का दायित्व है कि ऐसे व्यक्ति की सहायता करे और चोर को पकड़ने में मदद करे, सहायता करे, उसका धन जो है लुटा हुआ वापस लेकर आए। जैसे कोई बलात्कार मान लीजिए किसी स्त्री के साथ हो जाए और हम कहें कि भाई ये तो इसके कर्मों के कारण इसका बलात्कार हुआ है, इसमें हमें तो कुछ हस्तक्षेप करना नहीं चाहिए। तो न्यायालय यदि ये कहेगा तो क्या ये उचित लगेगा? नहीं। जिसके साथ, जिसने भी उसके साथ बलात्कार किया, उसको सजा मिलनी चाहिए, उसको अपराध का दंड जो है वो मिलना ही चाहिए। तो ये उदाहरण है। तो शुद्ध भक्त के शुद्ध भक्त के संबंध में यदि हम कोई शारीरिक दोष देखते हैं तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि ये इसके पूर्व जन्म के कर्मों के कारण है। वास्तव में वो भक्ति में आगे बढ़ा है। हो सकता है कि संभावना संभावना है कि भाई वो कोई इस प्रकार का दोष उत्पन्न हुआ हो शरीर में, लेकिन वर्तमान में हमें उसकी आध्यात्मिक प्रगति के आधार पर ही हमें उसको देखना चाहिए। तो ये है पहला जन्म के आधार पर। लेकिन फिर भी, यदि फिर भी कोई भी दोष उस भक्त के अंदर है तो उस संबंध में भगवान श्री कृष्ण ने गीता में ये जो श्लोक लिखा है, उसको हमें ध्यान रखना चाहिए। इस श्लोक में कहा है, अपि चेत सुदुराचारो भजते माम अनन्य भाग, साधुर एव समन्तव्य सम्यक व्यवसितो ही सा। भले ही कोई मेरा भक्त है, उसने कोई घृणित कार्य किया है, अपि चेत सुदुराचारो भजते माम अनन्य भाग, लेकिन यह मेरी, यदि वह मेरी भक्ति में लगा हुआ है तो साधुर एव समन्तव्य, उसे संत माना जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि वास्तव में वह अपने भक्ति के संकल्प में दृढ़ता से लगा हुआ है। तो हो सकता है कि वर्तमान समय में थोड़ा कुछ उसके अंदर दोष रह गया हो, लेकिन चूँकि वह भक्ति में लगा हुआ है, दृढ़ता से लगा हुआ है तो भविष्य में वो जो दोष अभी देख पा रहे हैं हम, वो भी नहीं रहेगा। तो इस तरह से हमें शुद्ध भक्त के संबंध में अपना दृष्टिकोण उचित रखना चाहिए। शारीरिक दृष्टिकोण से हमें नहीं देखना चाहिए। दूसरा दृष्टिकोण क्या हो सकता है? जन्म। जन्म। जन्म का अर्थ क्या हुआ? <clears throat> कि उसका जन्म जो है वो किसी ऐसे परिवार में हुआ जो सामाजिक दृष्टि से या आर्थिक दृष्टि से या एक प्रकार से जाति की दृष्टि से या धर्म की दृष्टि से आपका, आपके मन में या इस, इस प्रकार का भाव हो कि वह हीन है, तो यदि हम उस भक्त को उसके जन्म के आधार पर उसकी भक्ति तय करेंगे तो वो एक दोष होगा क्योंकि भक्ति जो है वो जन्म से तय नहीं होती है। भक्ति जो है वो जन्म से तय नहीं होती है। भक्ति किस आधार पर तय होती है? भक्ति तय होती है कृष्ण के प्रति कौन कितना शरणागत है। तो जो व्यक्ति, जो भक्त कृष्ण के प्रति जिसने पूर्ण रूप से शरणागति स्वीकार करी है अपने जीवन में और उस शरणागति को वह पालन कर रहा है तो वास्तव में भक्ति जो है वो कृष्ण के प्रति शरणागति से ही तय होती है। अब उदाहरण लीजिए, जन्म का उदाहरण लीजिए, जन्म का उदाहरण देखिए, जैसे जब श्रील प्रभुपाद जी पश्चिमी देशों में गए, यानी कि अमेरिका देश में मुख्य रूप से जब वो गए तो वहाँ उन्होंने कई भक्त बनाए, कई अपने अनुयायी बनाए। और एक समय ऐसा हुआ कि जब उनके इतने अनुयायी हो गए और उन्होंने अपने अनुयायियों के साथ भारत देश की यात्रा करी। अपने साथ वो कई अपने विदेशी भक्तों को, विदेशी शिष्यों को वो लेकर आए, वृंदावन में लेकर आए। तो चूँकि प्रभुपाद जी जो थे वृंदावन से ही गए थे अमेरिका, और जब उन्होंने कई विदेशी भक्त जो है जब वो अमेरिका में लाए तो जो वहाँ भारतीय लोग थे उनको देखकर उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ। और मुख्य रूप से दो प्रकार का भाव था ऐसे कुछ भारतीयों में, और दोनों ही प्रकार के भाव वास्तव में एक प्रकार के अहंकार से ग्रसित था। तो क्या भाव था? जब उन्होंने अन्य भक्तों को हमारी संस्कृति स्वीकार करते हुए देखा तो पहली प्रतिक्रिया उनकी ये थी कि भाई हमारी संस्कृति बड़ी श्रेष्ठ है, क्योंकि हमारी संस्कृति इतनी श्रेष्ठ है, हाँ, जब ही इन लोगों ने ये अपनाया है। तो यहाँ वास्तव में संस्कृति के प्रति कोई एक प्रकार से आदर की भावना कम थी, बल्कि एक अहंकार का भाव ज्यादा ये था कि हम एक प्रकार से श्रेष्ठ हैं। और दूसरा भाव ये था कि ये जो विदेशी लोग हैं ये वास्तव में मलेच्छ हैं, ये वास्तव में इस प्रकार के परिवारों में इन्होंने जन्म लिया है जहाँ मांस खाया जाता है, जहाँ एक प्रकार से आ, आ, स्वच्छता का इतना ध्यान नहीं रखा जाता है। तो ये वास्तव में एक निम्न जन्म वाले लोग हैं, इन्हें हमारी संस्कृति से दूर रहना चाहिए, इन्हें हमारी संस्कृति के योग्य नहीं है ये लोग। तो दोनों ही बातें जो हैं एक प्रकार से अहंकार का सूचक हैं। लेकिन प्रभुपाद जी यहाँ ये समझाते थे कि जो व्यक्ति एक बार भगवान को शरणागत हो चुका और उसने भगवान की शरणागति स्वीकार करके अपने जीवन में परिवर्तन स्वीकार कर लिया है, भगवान की शिक्षाओं को स्वीकार कर लिया है, उनकी शिक्षाओं पर चल रहा है और सुचारू रूप से चल रहा है, तो उसे भक्त के रूप में स्वीकार करना चाहिए, न कि पूर्व में वो क्या कर रहा था, कैसा था, उस आधार पर उसे स्वीकार करना चाहिए। तो उस उस संबंध में प्रभुपाद जी एक कथा सुनाया करते थे। वो कथा ये थी कि कई बार एक व्यक्ति जो है वो पढ़ लिख कर काफी आगे बढ़ गया और एक बहुत बड़ा जज बन गया अपने जीवन में। तो उसके जीवन में जब वो बहुत बड़ा जज बन गया तो उसके कोई वरिष्ठ, उसके कोई रिश्तेदार संबंधी, जिन्होंने उस व्यक्ति को अपने उसके बचपन में नंगा घूमते हुए देखा था, तो यदि वो व्यक्ति कहे कि ये जज ये जज कैसे बन सकता है, इसे तो मैंने नंगा घूमते हुए देखा है, ये तो नंगा घूमता रहता था, गलियों में भागता फिरता था, ये आज जज कैसे बन गया है। लेकिन यदि वो व्यक्ति जज है, एक एक आ, आदर के पद पर बैठा हुआ है, लोग बाग उसे स्वीकार करते हैं, उसका समाज में बड़ा आदर है, सत्कार है, तो वो जज के रूप में स्वीकार है। अब इस बात से क्या फ़र्क पड़ता है कि उसको बचपन में किसी ने नंगा देखा या कपड़े पहने देखा, इससे क्या अर्थ, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? तो प्रभुपाद जी इस बात को इस तरह से समझाया करते थे। एक और उदाहरण वो अपने तात्पर्यों में दे रहे हैं, वो उदाहरण है वंश गोस्वामियों का उदाहरण। विशेष रूप से भारत में आपको इस प्रकार का दृष्टिकोण देखने को मिलेगा कि वंश गोस्वामी उन्हें बोलते हैं कि जो वास्तव में शुद्ध भक्तों के परिवार के जो लोग हैं, पूर्व में इतिहास में कई शुद्ध भक्त हुए हैं और उन शुद्ध भक्तों के जो परिवार वाले हैं, तो वो जो हैं वो कई बार ये सोचते हैं ऐसे लोग कि हम तो वास्तव में हमारे पूर्वज गोस्वामी थे, शुद्ध भक्त थे और हम उनके वंशज हैं, तो हम ही वास्तव में केवल हम ही भक्ति के बारे में बता सकते हैं, किसी को दीक्षा दे सकते हैं, ये केवल हमारा ही अधिकार है और किसी का अधिकार है ही नहीं। हम्म, तो ये वंश गोस्वामियों का जो उदाहरण है, तो प्रभुपाद जी इसका खंडन किया करते थे। प्रभुपाद जी कहते थे कि वास्तव में गोस्वामी ये जो उपाधि है, इस उपाधि पर केवल और केवल शुद्ध भक्त का ही अधिकार है, शुद्ध भक्त का ही अधिकार है। तो वंश गोस्वामियों के वंशों में जो लोग आ रहे हैं, संभवतः यदि वो शुद्ध भक्ति के नियमों का पालन कर रहे हैं तो उन्हें भी स्वीकार किया जा सकता है। लेकिन ये कोई आवश्यक नहीं है कि यदि कोई व्यक्ति जिसने सिर्फ़ वंश गोस्वामियों में ही के परिवारों में ही जन्म लिया है वही शुद्ध भक्त हो सकता है। गोस्वामी शब्द का अर्थ है, गो का अर्थ है इंद्रियाँ, स्वामी का अर्थ है स्वामी, मालिक। तो जिसने अपनी इंद्रियों को नियंत्रण में कर लिया है वही वास्तव में गोस्वामी है। तो भक्ति जो है वो किसी एक वंश की या किसी एक परिवार की कोई संपत्ति नहीं है। जिसने भी भगवान की शरणागति को पूरी निष्ठा से, पूरे नियमों से उसने जिसने स्वीकार कर रखा है, उससे वास्तव में उसकी भक्ति का स्तर जो है वो तय किया जाता है, न कि इससे कि वो जन्म में क्या था या पूर्व जन्म में वो क्या था या अपने जीवन में वो पिछले समय में क्या था, इस पर कोई उसकी आधार, उसका आधार नहीं है। <clears throat> तो ये है वास्तव में जन्म। और प्रभुपाद जी अपने तात्पर्य में सनातन गोस्वामी और रूप गोस्वामी जी का भी उदाहरण देते हैं। तो ये पुस्तक जो आप पढ़ रहे हैं उपदेशामृत, ये किसने लिखी है? रूप गोस्वामी जी ने लिखी है। आप देख सकते हैं पुस्तक कितनी सुंदर पुस्तक है। तो रूप गोस्वामी और सनातन गोस्वामी वास्तव में एक मुसलमान शासक के राज्य में राज, वो, वो रहा करते थे। चूँकि ये बड़े दक्ष थे, बड़े प्रतिभाशाली थे। तो जो वहाँ का जो नवाब था, उस राज्य का नवाब हुसैन शाह, उसने इन दोनों को, सनातन गोस्वामी को और रूप गोस्वामी को अपने राज्य में मंत्री बना रखा था। और एक का नाम था साकार मल्लिक और दूसरे का नाम था दबीर खास। तो एक प्रकार से सनातन गोस्वामी और रूप गोस्वामी जो थे, वो दाढ़ी रखते थे और मुसलमानों की तरह व्यवहार करते थे। तो एक प्रकार से उन्होंने मुसलमान जो रहन सहन था, उसे स्वीकार कर लिया था। लेकिन चैतन्य महाप्रभु जी ने उनके मुसलमान रहन सहन को स्वीकार करने के बावजूद भी उनको गोस्वामी पद से सुशोभित किया। तो आप जानते हैं कि हम रूप गोस्वामी जी को गोस्वामी, उनके नाम के आगे गोस्वामी लगाते हैं, सनातन जी के आगे सनातन गोस्वामी लगाते हैं। तो ये एक प्रकार से हम समझ सकते हैं कि भक्ति में कृष्ण के प्रति शरणागति ही वास्तव में हमारा मुख्य मापदंड है कि उसको हम उन्नत भक्त मानते हैं या उसको हम उन्नत भक्त नहीं मानते हैं। तो ये जन्म के आधार पर दृष्टिकोण का एक प्रकार से चर्चा यहाँ पर हमने की है। आगे हम देखते हैं, आकस्मिक भूल चूल, भूल चूक, आकस्मिक भूल चूक। आकस्मिक भूल चूक का उदाहरण जैसे हम आपको दें तो यदि प्रभुपाद जी के जीवन से उदाहरण दें तो कई बार आप देखते हैं कि प्रभुपाद जी मान लीजिए कई बार प्रवचन कर रहे हैं या किसी श्लोक को वो उद्धरण उसका दे रहे हैं तो कई बार छोटा मोटा उसके अंदर कुछ भूल चूक हो जाती थी। जैसे भगवत गीता का एक श्लोक है जन्म कर्म चा मे दिव्यम एवं यो वेति तत्वतः त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्मम नेति सा सो मामेति और सो अर्जुना, नेति मामेति सो अर्जुना। तो प्रभुपाद जी कई बार जो ये अंतिम जो पंक्ति होती थी उसमें अर्जुन की बजाय पांडव बोल देते थे। त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्मम नेति सो नेति सो सो पांडवा, इस प्रकार से बोल देते थे। तो एक बार प्रभुपाद जी अपने शिष्यों के साथ घूमने जा रहे थे तो एक संन्यासी हैं हमारे आंदोलन में, इस्कॉन संस्था में, उनका नाम है जयद्वैत स्वामी। तो जयद्वैत स्वामी जी भी उनके साथ उस समय थे। तो उन्होंने प्रभुपाद जी से प्रश्न पूछा, प्रभुपाद जी यदि कोई शुद्ध भक्त कोई त्रुटि करे, कोई गलती करे, तो क्या वह उचित है? उसको हमें किस तरह से देखना चाहिए? तो प्रभुपाद जी के साथ और भी शिष्य थे, तो वो थोड़ा सा बाकी अन्य जो शिष्य थे वो थोड़ा सक पका गए कि भाई कैसा प्रश्न पूछ लिया, शुद्ध भक्त कैसे गलती कर सकता है? तो फिर जयद्वैत महाराज ने थोड़ा स्पष्ट स्पष्टीकरण किया। मान लीजिए कोई शुद्ध भक्त जो है वो प्रवचन कर रहा है और उसने श्लोक को गलत प्रकार से या त्रुटिपूर्ण रूप से उसने उद्धृत किया, कोई शब्द आगे पीछे हो गया या संस्कृत में कोई त्रुटि रह गई, तो उसको हमें कैसे देखना चाहिए? क्या ये वास्तव में शुद्ध भक्त जो है उसकी त्रुटि है, उसकी गलती है, उसकी भूल है? तो क्या इस भूल के आधार पर हमें उसे शुद्ध भक्त के रूप में स्वीकार नहीं करना चाहिए? तो प्रभुपाद जी ने कहा कि ये वास्तव में शुद्धता को देखने का गलत दृष्टिकोण है। ये बाहरी दृष्टिकोण पर आधारित है, एक्सटर्नल्स। एक्सटर्नल्स मतलब ऊपरी तौर पर जब हम किसी व्यक्ति का आकलन करते हैं कि भाई उसने कपड़े कैसे पहन रखे हैं, उसने मेकअप किया कि नहीं किया, भीतर से वो कैसा है, जब हम उस प्रकार से उसका आकलन नहीं करते हैं तो उसको कहते हैं बाहरी दृष्टिकोण से उसको देखना। तो प्रभुपाद जी ने कहा कि ये जो त्रुटि उस भक्त से हुई है, शुद्ध भक्त से हुई है, ये वास्तव में बाहरी दृष्टिकोण है उसको देखने का। हम्म, ये उसकी शुद्धता को नापने का एक गलत दृष्टिकोण है। पूर्णता को नापने का सही दृष्टिकोण ये है कि वास्तव में उसके भीतर भगवान की सेवा का भाव कितना सशक्त है। भगवान की सेवा का भाव यदि उसके भीतर बड़ा सशक्त है तो ये वास्तव में पूर्णता का सही दृष्टिकोण है। वो व्यक्ति कितना अच्छे से बोल रहा है, तोतला होके बोल रहा है, या उसने उसने जो लेख लिखे हैं उसमें कहीं कोई भूल चूक रह गई है, है तो वो वास्तव में पूर्णता का सही दृष्टिकोण नहीं है। <clears throat> उदाहरण दूसरा देते हैं। दूसरा उदाहरण है कि जब प्रभुपाद जी अपनी पुस्तकें लिखते थे तो उसमें कई प्रकार की व्याकरण के शब्दों के कुछ दोष जो थे वो रह जाते थे। तो प्रभुपाद जी की जिस प्रकार की अंग्रेजी थी, जैसे भारतीय परिवेश से वो गए थे और अमेरिका देश में उन्होंने अपनी पुस्तकें लिखने आरंभ किया और जब उन पुस्तकों को वो लिखते थे तो उसमें कुछ दोष रह जाते थे। तो <clears throat> कई बार, एक बार क्या हुआ कि उन्होंने एक ऐसे शब्द का प्रयोग किया जिससे अर्थ तो समझ में आता है, लेकिन वो वास्तव में अंग्रेजी का जो सही उचित शब्द नहीं था। तो ऐसे में दो भक्त जो उनके जो लेखन था उनका, जिसका वो संपादन किया करते थे, तो उनमें बहस हो गई। बोले ये जो शब्द लिखा है ये प्रभुपाद जी ने लिखा है और प्रभुपाद जी शुद्ध भक्त हैं, हमें इस शब्द को बदलना नहीं चाहिए। एक भक्त बोलता है ये शुद्ध भक्त का शब्द लिखा हुआ है, शुद्ध भक्त की वाणी अटल है, हमें इसे बदलना नहीं चाहिए। दूसरा भक्त कहता है कि अरे भैया ये शब्द जो है अंग्रेजी के शब्दकोश में ही नहीं है, हमें उचित शब्द का उपयोग कर कर इसका जो भाव है वो जो उचित शब्द जो अंग्रेजी के शब्दकोश में दिया गया है उसके आधार पर हमें उसको उसका संपादन करना चाहिए, उसकी एडिटिंग करनी चाहिए। तो ये आपस में बहस चलने लगी। जब प्रभुपाद जी के पास वो गए तो प्रभुपाद जी ने कहा कि वास्तव में <clears throat> हमें शब्द जिस प्रकार से अंग्रेजी शब्दकोश में लिखा गया है उसी का ही अनुसरण करते हुए उसको हमें ठीक करना चाहिए। तो कहने का भाव ये है कि जब वो पुस्तक मान लीजिए उसके अंदर अंग्रेजी के शब्द जो हैं उचित रूप से नहीं लिखे हैं, यदि वो समाज में किसी व्यक्ति के पास जाएं और वो व्यक्ति देखे और उसमें देखे कि भाई इसमें तो अंग्रेजी जो है बड़ी त्रुटि है, इसके अंदर व्याकरण भी ठीक नहीं है, हाँ स्पेलिंग भी ठीक नहीं है, वर्तनी भी ठीक नहीं है, <clears throat> तो कहे जब जब यहाँ स्पेलिंग ही ठीक नहीं है, व्याकरण भी ठीक नहीं है, तो ये पुस्तक में ये मुझे आध्यात्मिक रूप से मेरा क्या मार्गदर्शन करेगा, फेंको इस पुस्तक को, ये मेरे किसी काम की नहीं है। तो जब हमारा कार्य प्रचार का है और हम समाज में ऐसे लोगों के सामने अपना प्रचार करना चाहते हैं जो आ, हमें नहीं जानते हैं, तो हमें वास्तव में आ, एक इस प्रकार से उनके सामने अपने आप को प्रस्तुत करना चाहिए कि ताकि हम आ, हम कम से कम हमारी भाषा में, हमारे हमारे प्रस्तुतिकरण में कम से कम दोष जो है वो दिखाई दें। तो ये <clears throat> कहने का भाव ये है कि आ, आ, हमें वास्तव में जो भौतिक दोष हैं इस प्रकार के, वो शुद्ध भक्त की आध्यात्मिक शक्ति को प्रभावित नहीं कर सकते हैं। तो वस्तुओं को अच्छी तरह से प्रस्तुत करने के लिए संपादन की आवश्यकता है, तो उस संपादन को वहां किया जाना चाहिए है। तो यहाँ पर इस इस तरह से हम आकस्मिक जो भूल चूल भूल चूक जो हो जाती है किसी शुद्ध भक्त से, उसको हमें बाहरी दृष्टि से ना देखते हुए बल्कि हमें इस दृष्टि से देखना चाहिए कि वो कृष्ण की सेवा किस भावना से, कितनी तीव्र भावना से करना चाह रहे हैं। तो दोनों ही यहाँ पर बातें आवश्यक हैं। <clears throat> कृष्ण की सेवा की भावना भी आवश्यक है और जिस प्रकार से भौतिक दृष्टिकोण से उसका प्रस्तुतिकरण किया जा रहा है वह भी आवश्यक है। तो दोनों ही बातों को हमें समझना चाहिए। आगे देखते हैं, उच्च पद से के प्रति ईर्ष्या का भाव। उच्च पद के प्रति ईर्ष्या का भाव अर्थात क्या? तो ये भी हम प्रभुपाद जी के जीवन पर ही आधार बनाकर आ, समझने का प्रयास करेंगे। तो प्रभुपाद जी के जीवन में हम देखते हैं कि जब प्रभुपाद जी अमेरिका देश में अपना प्रचार करने के लिए गए, तो प्रभुपाद जी के जो गुरुदेव थे उनका नाम था भक्ति सिद्धांत सरस्वती महाराज। भक्ति सिद्धांत सरस्वती महाराज ने अपने जीवन काल में प्रचार में बड़ी सफलता जो थी उन्होंने अर्जित करी और उन्होंने भारत देश में चौसठ गौड़ीय मठों की स्थापना करी और विदेशों में भी तीन जगहों पर, रंगून में, मॉन्ट्रियल में और लंदन में अपने गौड़ीय मठ का वहां पर एक केंद्र जो था वहां पर उन्होंने खोला। और <clears throat> उनके जो अनुयायी थे, उनके जो शिष्य थे, बड़े एक प्रकार से समर्पित थे उनके प्रति। तो हुआ ये कि इतनी सफलता प्राप्त करने के बाद समय आया कि भक्ति सिद्धांत महाराज जो थे उन्होंने इस लोक से जब उन्होंने उनका तिरोभाव हो गया, जब उनका शरीर पूरा हो गया, तो उन्होंने जो इतने सारे मठों की जो मैनेजमेंट का या प्रबंधन का जो उत्तरदायित्व था वो किसी एक व्यक्ति को नहीं सौंपा। उन्होंने एक कमेटी बनाई।
आज की तारीख में गवर्निंग बॉडी काउंसिल के रूप में जानते हैं, जीबीसी जिसे बोलते हैं, कि भाई ये जो कमेटी है, जो समिति है, ये प्रबंधन का कार्य देखेगी। और जिस कालखंड की ये बात हम कर रहे हैं, उस कालखंड में इस प्रकार का कोई व्यवस्था नहीं की जाती थी। व्यवस्था सामान्य रूप से ये होती थी कि कोई यदि एक व्यक्ति जब उसका शरीर पूरा होकर छोड़कर जाता है तो वो किसी एक अन्य अपने उत्तराधिकारी को नियुक्त करता है और फिर बाद में वही उत्तराधिकारी उस मठ के कार्य को आगे बढ़ाता है। लेकिन भक्ति सिद्धांत महाराज ने देखा कि भाई कोई मेरा जो अनुयायी है, जो शिष्य है, वो इतना शुद्ध नहीं हो पाया है कि मैं उसको, केवल उसको जो है वो इस प्रकार से प्रबंधन का कार्य सौंप सकूँ। तो इसलिए उन्होंने एक जीबीसी संस्था नाम की एक समिति का निर्माण किया और कहा कि भाई आपस में सलाह करके, वोटिंग करके आप जो है वो महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय लें और इस तरह से आप मठ का कार्य इस संस्था का कार्य आगे बढ़ाएँ। लेकिन उस प्रकार से कार्य करने का अभ्यास उनके शिष्यों को नहीं था। तो हुआ ये कि उन्होंने कुछ समय चलाया, लेकिन बाद में वहाँ मतभेद होने के कारण है, उन्होंने सोचा कि भाई इस प्रकार से नहीं चल पाएगा, तो उन्होंने किसी आपस में चर्चा करके किसी एक व्यक्ति को नियुक्त कर दिया। लेकिन वो व्यक्ति जो है वो अपने आचरण को पूर्ण रूप से शुद्ध नहीं रख पाया और बाद में कुछ कठिनाइयाँ हुई, जिस कारण से फिर उस संगठन के अंदर मतभेद उत्पन्न हुए और दो दो समूहों में उस ग्रुप का, उस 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 संगठन का विभाजन हो गया। आपस में कोर्ट में मुकदमेबाजी चलने लगी। कोर्ट में मुकदमेबाजी किस लिए चलने लगी कि ये जो गौड़ीय मठ है, इसकी जो इतनी सारी संपत्ति है, उस पर किसका अधिकार है। तो ये बात जो थी वो कई जो प्रभुपाद जी के जो जो भक्ति सिद्धांत महाराज के जो अन्य कुछ शिष्य थे जो इस लड़ाई झगड़े में नहीं पड़े थे, उनको ये देखकर बड़ी पीड़ा और बड़ा कष्ट हो रहा था कि वास्तव में इतना आध्यात्मिक जो ये जो संगठन था, है, उसका सब जो था वो एक प्रकार से तहस नहस हो रहा है, इस प्रकार से कष्ट हो रहा है। <clears throat> तो ऐसे समय में प्रभुपाद जी जो थे वो अमेरिका देश में गए। अमेरिका देश में जाकर उन्होंने अपने गुरु भाइयों से, जो गौड़ीय मठ के जो उनके गुरु भाई थे, उनसे काफी सहायता मांगी, लेकिन उन्हें कोई सहायता नहीं मिली। उन्होंने अपने ही अकेले अपने ही दम पर अमेरिका जाकर जो भी उन्होंने प्रचार किया, जो भी उन्होंने सफलता अर्जित करी, वो सिर्फ और सिर्फ उनके स्वयं के ही प्रयासों से उन्होंने अर्जित करी। तो ऐसी सफलता अर्जित करने के बाद जब वे पुनः भारत वापस आए और उन्होंने अपने विदेशी भक्तों को जब वहाँ पर अपने गुरु भाइयों से मिलाया, वृंदावन में उनके सम्मान में बड़े कार्यक्रम आयोजित हुए, तो क्या हुआ कि कुछ उनके गुरु भाई जो थे, उन्होंने उनके जो ये इतने जो जो उनकी जो सफलता थी उनको एक प्रकार से उनकी प्रशंसा तो करी, लेकिन प्रशंसा इस प्रकार से करी कि जैसे वो उसकी आलोचना कर रहे हो। वो एक गुरु भाई जो थे उनके, उन्होंने इस प्रकार से प्रस्तुतिकरण किया कि भक्ति वेदांत स्वामी जो थे वो वास्तव में एक एक व्यापारी थे। उनके अंदर संगठनात्मक जो थे वो संगठनात्मक रुचि जो कार्यों को करने में वो काफ़ी दक्ष थे। हर प्रकार के व्यक्तियों से डील करने में वो पारंगत थे। तो इस कारण से जब वो बाहर विदेश में गए तो उन्होंने जो इस प्रकार के जो निम्न जन्म वाले जो आ, आ, जो उनको जो व्यक्ति मिले हैं, इनको ये थोड़ा बहुत वैष्णव शिक्षा में इनको ये आ, आगे ले आ ले आ पाए हैं। तो ये बड़ा प्रशंसा का विषय है और हम बड़ा प्रशंसा करते हैं। और तो उनका कहने का भाव ये था कि देखिए, हम लोग तो जिन व्यक्तियों को प्रचार करते हैं तो बड़े उच्च कुल के हैं और भक्ति वेदांत स्वामी जो प्रचार करके आए हैं बड़े निम्न कुल के व्यक्तियों को प्रचार करके आए हैं। तो एक प्रकार से प्रशंसा तो कर रहे थे, लेकिन प्रशंसा के प्रशंसा की आड़ में एक प्रकार से उनकी आलोचना कर रहे थे या एक प्रकार से ईर्ष्या जो थी वो अपनी प्रस्तुत कर रहे थे। तो ये कहने का भाव ये है प्रिय भक्तों कि शुद्ध भक्त जब वो किसी व्यक्ति को वैष्णव पद्धति में प्रेरित करने के लिए जब वो करता है तो ये वास्तव में कोई साधारण घटना नहीं है। पतित पावन है। जैसे आपने नित्यानंद प्रभु की कथा सुनी होगी कि उन्होंने जगाई मधाई जैसे पतितों को भी उन्होंने भक्त बना दिया। तो पतितों को भक्त बनाना बड़ा कठिन है, बजाय जो ऑलरेडी जो थोड़ा सत्व गुण में स्थित है ऐसे व्यक्ति को भक्त बनाना। तो यदि प्रभुपाद जी विदेशों में जाकर ऐसे देशों में जाकर जब वो इस प्रकार के लोगों को जो इनका हमारी संस्कृति से कोई लेना देना नहीं था, ऐसे लोगों को जब वो भक्त बना पाए तो वास्तव में भक्ति वेदांत स्वामी यानी कि प्रभुपाद जी का जो भक्ति का जो स्तर था वो उस स्तर की जो श्रेष्ठता है उसको प्रतिपादित करता है, ना कि उस, उसकी श्रेष्ठता को किसी प्रकार से कम करता है। तो उच्च पद के प्रति ईर्ष्या का भाव हमें नहीं रखना चाहिए। तो ये एक प्रकार से इस बात को समझाने का प्रयास कर रहे हैं हम इस स्लाइड के माध्यम से। आगे देखते हैं, आलोचना और अनुशासनात्मक कार्यवाही। <clears throat> और मैं, मैं, मैं पाँच सात मिनट और लूँगा और कक्षा समाप्त कर दूँगा। अनुशासनात्मक कार्यवाही और आलोचना का यहाँ क्या अर्थ है, कैसे देख सकते हैं कि कई बार आपने कुछ भक्तों का जीवन के बारे में आपने सुना होगा कि वे अपने भक्ति के कारण, अपनी शुद्धता के कारण, भगवान के प्रति अपने समर्पण के कारण बड़े लोकप्रिय हो गए थे। जैसे मध्ययुगीन काल में आज से लगभग 500-600 वर्ष पूर्व जब भक्ति आंदोलन आरंभ हुआ, जिसमें मैं एक भक्त का उदाहरण दूँगा, तुकाराम दास, तुकाराम, संत तुकाराम।
महाराष्ट्र के एक बड़े पहुँचे हुए संत हुए हैं, संत तुकाराम। तो संत तुकाराम वैष्णव थे और भगवान की भक्ति में बड़े अग्रणी थे, बड़े उन्नत थे। और अपनी भक्ति के, अपनी शुद्ध भक्ति के कारण वो काफ़ी लोकप्रिय हो गए थे। वो जो अभंग अपनी जो कविताएँ लिखते थे, वो गांव-गांव में घर घर में वो जो थी वो गाए जाने लगी थी। और उनकी लोकप्रियता के कारण जो उस समय का जो ब्राह्मण समाज था या जो उस समय जो हिंदू समाज के जो एक प्रकार से नेता थे, उनको वास्तव में एक प्रकार से असुरक्षा की भावना उनके मन में आ गई कि भाई यदि सब ये तुकाराम, संत तुकाराम को ही उसका फॉलो करने लगेंगे तो भाई हमारे मंदिरों का, हमारे मठों का, इन सब का क्या होगा? तो ये जो वास्तव में आध्यात्मिक रूप से प्रगति नहीं किए हुए थे, लेकिन ऊपरी रूप से आध्यात्मवादी थे, उनके स्वार्थी जो हित थे, जब उन पर प्रहार होने लगा इन शुद्ध भक्तों के कारण, जो वास्तव में कोई बहुत बड़े परिवारों से नहीं आते थे, ब्राह्मण समाज से नहीं आते थे, छोटे-छोटे निम्न कुल में जन्म लिए, निम्न परिवारों में जन्म लिए, ऐसे परिवारों से आते थे, तो जब इनकी अपार लोकप्रियता के कारण इनके स्वार्थी हितों को जब ठेस पहुँचने लगी, तब इनके ऊपर उन्होंने अनुशासनात्मक कार्रवाई करना आरंभ किया। कभी राजा से जाकर उसका शिकायत करना, उसको दंड दिलवाना, इस प्रकार के कार्य वो करने लगे। इसका एक उदाहरण हमें वैष्णव वैष्णव इतिहास में भी मिलता है, जैसे हरिदास ठाकुर। तो हरिदास ठाकुर भी इस प्रकार के शुद्ध वैष्णव थे, शुद्ध भक्त थे, और उस समय के हिंदू समाज ने ये जन्म से हरिदास ठाकुर जो थे मुसलमान थे, लेकिन चैतन्य महाप्रभु ने इनकी निष्ठा देखकर, इनकी हरिनाम में रुचि देखकर इनको नामाचार्य का उपाधि दी और इनकी लोकप्रियता से एक प्रकार से आ, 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 कठिनाई समझते हुए उस समय का जो हिंदू समाज था वो हरिदास ठाकुर की शिकायत जो था वो नवाब हुसैन शाह के पास करने चला गया कि देखिए ये वास्तव में ये हिंदुओं को जो प्रचार कर रहे हैं ये गलत प्रचार कर रहे हैं, आप इसे कम से कम इसे आप इनको समझाएँ। तो इस प्रकार से उनकी उनकी शिकायत करने चले गए। और फिर नवाब हुसैन शाह ने जब इनके इन इनके ऊपर अनुशासनात्मक कार्रवाई करने का प्रयास किया तो हरिदास ठाकुर जो हैं उनको एक बड़ा लेक्चर देते हैं, प्रवचन देते हैं, समझाते हैं, तो नवाब जो है उनके लेक्चर से बड़ा प्रभावित होता है। किंतु जो नवाब के जो आसपास के जो मंत्रीगण थे वो फिर भी अपनी बात पर अड़े रहते हैं और हरिदास ठाकुर के प्रति एक अनुशासनात्मक कार्रवाई जो है वो की जाती है। उन्हें सरेआम सबके सामने जो है वो कोड़े मारे जाते हैं। लेकिन कहने का भाव यहाँ पर यह है कि कई बार इस प्रकार की व्यवहार भी हमें शुद्ध भक्तों के प्रति देखने को मिलता है। तो ये वास्तव में बड़ा ही घोर वैष्णव अपराध है, है? तो ईसा मसीह के साथ भी ऐसा ही हुआ। जब उन्होंने अपने समाज में इस प्रकार के परिवर्तन करने आरंभ किए तो उस समय के वो जो उनके समाज के जो लोग थे, उन्होंने वहाँ के राजा से जाकर शिकायत कर दी। तो इसलिए उन पर अनुशासनात्मक कार्यवाही। तो ये आप देख सकते हैं कि केवल वैदिक संस्कृति में ही नहीं, ये हर समाज में देखने को मिलता है कि जब कोई व्यक्ति के सिद्धांतों का पालन करते हुए जब वो आगे बढ़ता है, समाज में लोकप्रिय हो जाता है तो उसी समाज के लोग जो हैं उसके प्रति अनुशासनात्मक कार्रवाई करने का कोई ना कोई बहाना ढूंढ लेते हैं। <clears throat> Srila Prabhupada ji के जीवन में भी आप देख सकते हैं कि जब उन्हें सफलता मिली तो उनके स्वयं के जो गुरु भाई थे, जो उनसे ईर्ष्या रखते थे, उनके प्रति कोई ना कोई अनुशासनात्मक कार्रवाई, उनकी निंदा करना, उनका क्रिटिसाइज करना, उनकी आलोचना करना, इस प्रकार का कार्य किया करते थे। तो ये भी एक प्रकार का घोर वैष्णव अपराध है। यदि हम इस प्रकार की भावना रखते हैं, इस प्रकार का मनोभाव रखते हैं, तो ये स्वयं हमारी भक्ति के लिए ही जो है हानिकारक है, हमें इससे बचना चाहिए। सलाह देना और सुधार करना, उन्नत भक्त को सलाह देना ये कनिष्ठ का या मध्यम अधिकारी का कार्य नहीं है। उन्नत भक्त स्वयं जानता है कि वो क्या कर रहा है, हमें सलाह नहीं देनी चाहिए। हमें उसके किसी कार्य में सुधार करना या उसके किसी व्यवहार में सुधार करना या पॉइंट आउट करना कि जी वो आप जो कर रहे थे वो ठीक नहीं था, आपको ऐसा करना चाहिए। कनिष्ठ को या मध्यम को अपनी स्थिति को जानना चाहिए और उन्नत हाँ, किसी वैष्णव से, उत्तम अधिकारी से उसी प्रकार से उसको व्यवहार करना चाहिए। <clears throat> तो ये देखिए, ये जो चित्र आप देख रहे हैं, ये कोड़े मारे जा रहे हैं हरिदास ठाकुर को। तो हरिदास ठाकुर को नवाब के दरबार में पेश किया गया, फिर उन्हें जो थी वो सजा दी गई। तो ये चित्र जो हैं ये कुछ इंटरनेट पर उपलब्ध हैं, तो आपकी सेवा के लिए ये सामने प्रस्तुत किए जा रहे हैं। आगे अंतिम स्लाइड आज की कक्षा की। इस स्लाइड में बताया गया है कि भक्त की महिमा को हमें समझना चाहिए, भक्त को हमें भौतिक दृष्टिकोण से नहीं देखना चाहिए, विशेष रूप से जो उन्नत भक्त हैं। तो उसके अलग-अलग कुछ बिंदु जो श्रील प्रभुपाद जी के तात्पर्य में लिखे हैं, उन्हें हम संक्षेप में पढ़ देते हैं एक बार। शुद्ध भक्त बद्ध आत्मा नहीं होता है। हमारी तरह से वो बद्ध आत्मा नहीं होता है। हमारी तरह से वह काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य जैसे विकारों से ग्रसित नहीं होता है, वो शुद्ध होता है। तो वो शरीर के स्तर पर नहीं होता है, वो वास्तव में शुद्ध आत्मा के रूप स्तर पर होता है। शुद्ध भक्त कुसंगति में नहीं पड़ सकता है, <clears throat> क्योंकि वह उसके अंदर काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य है ही नहीं, तो कुसंगति में पड़ने का प्रश्न ही नहीं उठता है। कुसंगति में तो वो व्यक्ति पड़ेगा ना जिसके अंदर कुछ कामनाएँ हैं, कुछ काम, क्रोध, लोभ इत्यादि भावनाएँ हैं, वही तो व्यक्ति कुसंगति में जाएगा। जो इन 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 बातों से ऊपर उठ चुका है उसका तो ध्यान ही नहीं जाता है उस उस तरफ। शुद्ध भक्त पवित्र नाम के प्रति अपराध नहीं करता है।
भक्त हुए बिना अन्य भक्त को समझ पाना संभव नहीं है। जब तक कोई व्यक्ति स्वयं भक्ति में ना लगा हो, स्वयं किसी भक्ति भक्ति के सिद्धांत को ना समझता हो, तो अन्य भक्त को नहीं समझ पाएगा। अन्य भक्त वो किस स्तर पर है, कहाँ कार्य कर रहा है, क्या मनोभाव है, वो नहीं समझ पाएगा। उन्नत और नवजात भक्त का अंतर उनकी गतिविधियों से ही करें। वो किस प्रकार का गतिविधि करते हैं, किस प्रकार का उनका एक प्रकार से कार्य है, किस स्केल पर वो कार्य करते हैं। अब हम यदि अपने गुरु महाराज को देखें तो वो ऋषिकेश कीर्तन फेस्टिवल का आयोजन करते हैं, जिसमें न जाने 400-500 भक्त जो है वो आयोजन आयोजन में भाग लेते हैं। हमारा, हमारी क्षमता तो नहीं है, हम हम तो इतना इतना बड़े स्तर पर कार्यक्रम हमारी क्षमता नहीं है कि इतने लोगों को बुला सकें, उनको इस प्रकार का आध्यात्मिक जो है वो कार्यक्रम में उनको प्रेरित कर सकें। तो <clears throat> उन्नत भक्त और नवजात भक्त को का जो अंतर है उनकी गतिविधियों से किया जाए। हम छोटा मोटा प्रचार कार्य करते हैं, कहीं कोई लेख लिख दिया, कहीं कोई पुस्तक के प्रकाशन में कोई सहायता कर दी, कहीं छोटा मोटा कहीं कोई व्याख्यान दे दिया, तो और जो उन्नत भक्त हैं उनका जो प्रचार का जो स्तर है वो बड़ा ऊंचा है। तो इस प्रकार से उनकी गतिविधियों से ये विभाजन करें कि भाई कौन उन्नत है और कोई नवजात भक्त है। और यदि हम स्वयं को भक्त मानकर भौतिक दुराचार करने लगे तो इससे हमारी प्रगति नष्ट होगी। यदि हम सिर्फ अपने भक्ति के बल पर ये सोचने लगे कि भाई हम तो वास्तव में भक्त हैं और हम कोई दुराचार कर सकते हैं, तो ये इससे हमारी भक्ति नष्ट ही होगी, हमें उससे कोई सहायता नहीं मिलेगी। तो ये अलग-अलग छोटे-छोटे बिंदु हैं जो प्रभुपाद जी ने इस श्लोक के तात्पर्य में दिए हैं, और शुद्ध भक्ति को समझना, उन्नत भक्त को समझना, इनसे हमें सहायता मिलती है। तो आज हम की कक्षा में यही हम आपको चर्चा करेंगे। आशा है इससे आपका दृष्टिकोण उन्नत भक्तों के प्रति विकसित हुआ होगा, उसमें कुछ बढ़ोतरी हुई होगी, कुछ वृद्धि हुई होगी। तो इसी के साथ कक्षा का हम यहीं विश्राम देते हैं। श्रील Updeshamrita की जय, श्रील प्रभुपाद जी की जय। कोई टिप्पणी हो, कोई प्रश्न हो, कोई चर्चा आपको करनी हो तो अब समय है, हम उस पर ध्यान दे सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ माता जी, हरे कृष्ण, दंडवत प्रणाम
दंडवत प्रणाम प्रभु जी। जैसे अभी कल जैसे हमारे गोपाल कृष्ण स्वामी महाराज जी चले गए, तो एक बार हमें गुरु से सेपरेशन बहुत फील होती है प्रभु जी।
जी।
वो हम कैसे, ऐसे लगता है हमें कभी उनका भी एसोसिएशन नहीं मिलेगा।
जी। हम्म नहीं, एसोसिएशन मिलेगा ना, एसोसिएशन तो वो वास्तव में अपनी पुस्तकों के माध्यम से, अपने प्रवचनों के माध्यम से, अपनी शिष्य शिष्य अपनी शिक्षाओं के माध्यम से इतने सारे मंदिरों का निर्माण जो उन्होंने किया उनके माध्यम से आपको उनका संग ले सकते हैं। तो वैष्णव जो है वो वास्तव में कभी उसका आ, कभी उसका तिरोभाव नहीं होता है। वो अपनी शिक्षाओं में सदैव जो है वो उपस्थित रहते हैं। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। अपने स्वयं के जीवन से उदाहरण देता हूँ। मैं कृष्ण भावना में लगभग सन 2005 में मैं थोड़ा आना शुरू हुआ। मैं मैं थोड़ी देर के लिए म्यूट कर देता हूँ आपको। थोड़ा जी। तो कृष्ण भक्ति में मैं सन 2005 में आया और लगभग सन 2011 में मैं अपने गुरुदेव भक्ति इंद्रद्युम्न स्वामी महाराज से मैं सन 2011 में मेरी उनसे भेंट हुई। तो जो मेरी सबसे प्रथम भेंट हुई वो तभी हुई जब मैं उनसे दीक्षा लेने के लिए पहुँचा। उससे पहले मैं कभी उनसे मिला नहीं था। मेरी प्रत्यक्ष उनसे कभी कोई भेंट नहीं हुई थी। तो सबसे पहली जो मेरी भेंट हुई, जब मेरे से वो, जब थोड़ी बहुत बातचीत मेरी उनसे हुई, मैंने उनकी पुस्तकों का थोड़ा बहुत अनुवाद किया था, तो मैं उसकी कुछ प्रतियाँ जो थी वो ले गया था और उन्होंने मैं, मैंने उनको दिखाया कि महाराज मैंने आपकी जो पुस्तकें हैं उनमें से एक दो पुस्तक का मैंने थोड़ा अनुवाद किया है, मुझे आपकी पुस्तकें बड़ी अच्छी लगी तो मैं अनुवाद करके लाया हूँ आपकी सेवा के लिए। तो उन्होंने उन्हें देखा और फिर पूछा कि भाई तुम वास्तव में आ, कृष्ण भक्ति में कैसे आए? तो मैं उन्होंने थोड़ी सी कथा बताई कि ऐसे ऐसे मैंने आपकी पुस्तकों के माध्यम से मैं आकर्षित हुआ और फिर मैंने देखा कि आपने अपनी पुस्तकों में प्रभुपाद जी का काफी वर्णन किया है, तो मैं निकटतम इस्कॉन मंदिर गया और वहाँ पर मैं प्रभुपाद जी की जीवनी खरीद कर लाया, जिसको मैंने पढ़ा और उसको पढ़ने के बाद वास्तव में मैं बड़ा इतना प्रभावित हुआ कि मैंने निश्चय किया कि मैं प्रभुपाद जी के बताए हुए मार्ग पर चलूँगा। तो मैं इतना, इतनी बात मेरी उनसे हुई। तो अगले दिन जब वो मेरी दीक्षा का जो हवन हो रहा था, तो दीक्षा के हवन पर उन्होंने दो तीन सेंटेंस, दो तीन वाक्य जो थे वो जो वहाँ भक्त जो थे, जो उपस्थित थे, उनको बोले मेरे बारे में। तो मेरे बारे में उन्होंने कहा कि प्रभु आ, मेरी डायरी पढ़कर कृष्ण भक्ति में आए और कृष्ण भक्ति में आने के बाद वो इस्कॉन मंदिर गए। इस्कॉन मंदिर में उन्होंने प्रभुपाद जी की जीवनी पढ़ी और उस जीवनी में वो प्रभुपाद जी से मिले और फिर उन्होंने कृष्ण भक्ति को स्वीकार किया। आप उनके शब्दों पर ध्यान दीजिए।
उन्होंने क्या कहा? उन्होंने ये नहीं कहा, उन्होंने प्रभुपाद जी की पुस्तकें पढ़ी। उन्होंने कहा कि वो प्रभुपाद जी की पुस्तकों को पढ़कर वो प्रभुपाद जी से मिले। अब मैं व्यक्तिगत रूप से कहाँ प्रभुपाद जी से मिला? प्रभुपाद जी को तो गए काफ़ी समय हो गया। लेकिन कहने का भाव ये है कि पुस्तक को पढ़कर आप उस पुस्तक में जो व्यक्ति है उससे मिल सकते हैं। उससे अपने हृदय का जो आपका जो संबंध है वो स्थापित कर सकते हैं। उसके लिए उस व्यक्ति को व्यक्तिगत रूप से आपके पास उपस्थित होने की आवश्यकता नहीं है। जी, तो ये आपके प्रश्न का उत्तर है।
Thank you Prabhu ji thanks a lot Prabhu ji.
धन्यवाद। अन्य कोई प्रश्न, अन्य कोई विचार, कोई आप टिप्पणी करना चाहें?
सर एग्जाम्पल तो आपका भी है, हम आपसे कभी मिले नहीं, लेकिन आपसे रोज हर बुधवार को बात होती है तो
आप
आप मुझसे मिलने आती नहीं है, मैं बंबई आया था, आप आई नहीं मिलने।
हम <laughs> सर, लेकिन हमें अच्छा लगता है कि हम आपसे ऐसे जुड़े हुए हैं।
जी।
आई थिंक बेस्ट एग्जाम्पल अभी प्रेजेंट का यही है।
जी, जी।
हम्म।
जी, जी। <laughs> लेकिन अगली बार मुंबई अगर मैं आया तो मैं आपसे मिलने ज़रूर आऊँगा।
प्रभु जी आपके लेक्चर्स प्रभु जी
हाँ सर।
आपके लेक्चर्स प्रभु जी इतने अच्छे होते हैं।
जी। हाँ।
हमें ये लग रहा है हम ना आपका ये ऋण नहीं कभी चुका पाएँगे जीवन में। आप इतने अच्छे से समझाते हो ना प्रभु जी, मीनिंग कि आपकी कॉन्शियसनेस इतनी अच्छी है कि उसको अप्लाई करने को मन करता है, तो हमें लगता है कि आप बस राइट डायरेक्शन में हो बिल्कुल, जो हमें इतना सिखा रहे हैं।
नहीं। जी। देखिए, हम सब प्रभुपाद जी के ही शिष्य अ, बताए हुए पथ पर चल रहे हैं और प्रयास कर रहे हैं। आप सब स्वयं इतने अच्छे हैं ताकि आपको हम, हम बाकी सब जो हैं वो अच्छे दिखाई देते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। मैं आप सभी भक्तों के संग से मैं स्वयं भी बड़ा प्रेरित होता हूँ। जी, तो ये तो दोनों तरफ से बात चलती है, कोई अ, अच्छा संग जो है वो अ, हर तरह से अ, प्रभावित करता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपके उत्साहवर्धक शब्दों के लिए। <laughs> चलिए, इसके अतिरिक्त कोई टिप्पणी हो, कोई पूछना हो तो बताइए। <laughs> जी। चलिए फिर यदि कोई टिप्पणी नहीं है, कोई और बात नहीं है, तो यहीं कक्षा को विश्राम देते हैं। आप सभी का आने का बहुत बहुत धन्यवाद। और अगला जो बुधवार है उसमें हमें प्रश्नोत्तरी करनी है। कृपया करके थोड़ा सा प्रश्नों पर ध्यान दीजिएगा और यदि कोई प्रश्न समझ में नहीं आए तो पूर्व के जो प्रवचन हैं उनको थोड़ा सा सुनने का प्रयास कीजिएगा, स्लाइड्स देखने का प्रयास कीजिएगा और अच्छे से अच्छे करना, करने का प्रयास कीजिएगा। तो फिर अगले बुधवार मिलते हैं श्लोक संख्या तीन, चार और पांच पर प्रश्नोत्तरी की चर्चा पर। ठीक है, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।
धन्यवाद।
जी,
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद।
Hare
हरे कृष्णा, Hare Krishna, Hare Krishna माता जी,
Thank you Prabhu ji, Hare Krishna.
Thank you Prabhu ji, Hare Krishna.
धन्यवाद, धन्यवाद।
जय श्री राधे कृष्ण गुरु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
जय श्री राधे कृष्णा माता जी, जय श्री राधे कृष्णा जी।
Shri Krishna
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा माता जी।
Guruji
हरे कृष्णा हरे कृष्णा।
बोलो।
Guruji
हाँ हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा।
Hare Hare Krishna Guruji.
हरे कृष्णा प्रभु जी कौन प्रणय बोल रहे हैं?
हाँ जी हाँ जी गुरु जी।
जी अच्छा जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी हरे कृष्णा जी। चलिए धन्यवाद।
हरे कृष्ण धन्यवाद प्रणाम।
चना खाना
दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
चना चना खाना है चना।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
चना।
हरे कृष्णा प्रभु।
हरे कृष्णा माता जी।